पहले से कानून व्यवस्था बहुत अच्छी हो गई है, लेकिन मेरा ये मानना है कि बहुत कुछ बदलाव करने की ज़रूरत है। केजरीवाल जी को अपनी पत्नी पे भरोसा नहीं है। दुख तो ये है, दुर्भाग्य ये है दिल्ली का कि केजरीवाल को चलो अपने सहयोगियों पे भरोसा नहीं था। दुनिया में ऐसे पुराने कानून नहीं चलते ऐसे भारत में चल रहा है। लेकिन मुसलमानों का जो सबसे ज़्यादा भला होगा वो समान शिक्षा और समान नागरिक संहिता से होगा।
हम्म।
मुसलमानों का जो सबसे ज़्यादा नुकसान हो रहा है वो मदरसे से हो रहा है और शरीयत कानून से हो रहा है।
हाँ।
महिला की जान लोगे क्या भैया? उसको बच्चा पैदा करने की मशीन बना के रखा है, उसकी कोई ज़िंदगी नहीं है क्या? बस उसको बच्चे पैदा करवाने हैं। वो महिला है बेचारी, कुछ विरोध नहीं कर पा रही, कुछ कह नहीं पा रही, इसका मतलब तुम हर साल उससे बच्चा पैदा करवाओगे? फैक्ट्री बना रखा है उसको। अल्लाह कर, अल्लाह खाना पीना सब देता तो फिर अल्लाह गरीबी क्यों दे रहा है?
हम्म।
अल्लाह भूखमरी क्यों दे रहा है?
हम्म।
अल्लाह कुपोषण क्यों दे रहा है? अल्लाह प्रदूषण क्यों दे रहा है? मेरा ये मानना है घुसपैठ और धर्मांतरण ये राष्ट्र की सुरक्षा के लिए खतरा है। अब आज दस साल के बाद मैंने 2014 में जो बातें कही थी 2024 में लोग कहते हैं हाँ आपने जो बातें उस समय कही सब सही कही थी।
हम्म।
पुलिस के द्वारा झूठी जाँच करना गंभीर अपराध है, झूठी चार्जशीट फ़ाइल करना गंभीर अपराध है, झूठा हलफनामा दाखिल करना गंभीर गंभीर अपराध है। कई बार ऐसा देखा गया है जज पैसे लेके गलत फैसला देते हैं।
नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ Rakhi लांबा और आप सभी देख रहे हैं News Express. तो आज हमारे स्टूडियो में इस पॉडकास्ट में एक बहुत ही खास मेहमान, बहुत ही खास चेहरे हमारे साथ मौजूद हैं, जिन्हें पीआईएल मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है, अश्वनी उपाध्याय जी। आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
और मैं इनके बारे में सिर्फ इतना ही कहना चाहूँगी कि इन्होंने इतनी याचिकाएं डाली हुई हैं, इतनी पीआईएल डाली हुई हैं कि एक बार चीफ जस्टिस ने कहा था कि अश्वनी उपाध्याय जी के लिए एक स्पेशल बेंच बनानी पड़ेगी। तो देश को एक बेहतर कानून व्यवस्था देना इनका मोटिव है और इसी के साथ साथ जो कानून जिनमें संशोधन की ज़रूरत है, बदलाव की ज़रूरत है, उसके लिए हमेशा आवाज़ उठाते हैं। इसी पर चर्चा करेंगे। अश्वनी उपाध्याय जी, मैंने आपकी बहुत सारी वीडियोस देखी जिसमें उन्होंने आपने ये बात कही है कि मकड़ जाल एक कानून का हमारे पास है, लेकिन फिर भी कई चीज़ें ऐसी हैं जो बहुत कम है, हल्की है, बहुत मुश्किल में इस वक्त कानून व्यवस्था को हम देख रहे हैं। लेकिन मोदी जी कहते हैं कि कानून व्यवस्था देश में बहुत तगड़ी है, तो क्या-क्या बदलाव की ज़रूरत आपके नज़रिए से अभी है?
देखिए, जो मोदी जी कह रहे हैं वो भी ठीक है, लेकिन जो मैं कह रहा हूँ वो भी ठीक है।
हम्म।
पहले से कानून व्यवस्था बहुत अच्छी हो गई है, लेकिन मेरा ये मानना है कि बहुत कुछ बदलाव करने की ज़रूरत है। जैसे हर चीज़ की एक्सपायरी होती है ना, इंसान की एक्सपायरी होती है, दुर्भाग्यवश हमने कानूनों की एक्सपायरी नहीं दिया है। मेरा ये मानना है कि कोई भी कानून 25 साल के बाद नहीं चलना चाहिए। 25 साल के बाद उसको रिव्यू करना ही चाहिए। और दुनिया के कई देशों में ऐसा होता है, सिंगापुर में है, इवन ब्रिटेन में है, जहाँ से हमारे यहाँ कानून हमने अडॉप्ट किया ना, वहाँ पे भी हर 25 साल के बाद कानून को रिव्यू किया जाता है, जो ज़रूरत होती है उसको बदलाव किया जाता है, लेकिन कानून कंटिन्यू चलता है।
हम्म।
हमारे देश में डेढ़ सौ, डेढ़ डेढ़ सौ का साल हो गए, अट्ठारह सौ साठ का इंडियन पिनल कोड, अट्ठारह सौ इकसठ का पुलिस एक्ट चल रहा है, अट्ठारह सौ बहत्तर का एविडेंस एक्ट चल रहा है, हालाँकि जुलाई से वो बदलने जा रहा है, लेकिन बहुत देर हुई।
अब सवाल यह है कि जब घटिया कानून होता है तो न्यायिक व्यवस्था भी घटिया हो जाती है, पुलिस व्यवस्था भी घटिया हो जाती है। जब घटिया न्यायिक व्यवस्था होगी, घटिया पुलिस व्यवस्था होगी, तो अल्टीमेटली जो सफ़र कौन करेगा? आम आदमी, गरीब आदमी, जनता, किसान, मजदूर। जो बड़े लोग हैं उनके लिए अच्छा कानून हो, घटिया कानून, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो दिग्गज वकील कर लेंगे, बड़े बड़े वकील कर लेंगे, उनका अगर मुकदमा आएगा तो रात को भी कोर्ट खुल जाएगी, उनका अगर मुकदमा आएगा तो डे टू डे हियरिंग हो जाएगी, हर सप्ताह उनको डेट मिलती रहेगी।
हम्म।
लेकिन सफ़र कौन करता है? गरीब। उदाहरण के लिए जौनपुर ज़िले में एक मुकदमा चल रहा है, 1985 में शुरू हुआ था, यानी लगभग 40 साल हो चुके हैं। ज़मीन का मुकदमा है, 10 बीघे ज़मीन का। उसमें दो लोग कह रहे हैं कि मेरी वाली वसीयत असली है, दूसरा पक्ष कह रहा है मेरी वाली वसीयत असली है, लेकिन होगी तो किसी एक की असली। अब अगर हमारे पास ऐसा कानून होता कि झूठी वसीयत बनवाना गंभीर अपराध है और झूठी गवाही देना गंभीर अपराध है, तो न वो व्यक्ति झूठी वसीयत बनवाता और जिन जिन्होंने उसके पक्ष में गवाही दिया वो झूठी गवाही नहीं देते। अगर ऐसा होता तो ये चालीस साल मुकदमा नहीं चलता। अब मुकदमा चल रहा है तो जजों की सैलरी जा रही है, पेशकार को सैलरी जा रही है, पूरा कोर्ट खुल रही है, सबको वेतन भत्ता, गाड़ी बंगला भी जा रहा है, किसके?
हम्म।
टैक्स के पेयर के पैसे से। और जिसका मुकदमा चल रहा है वो भी परेशान है। पाँच करोड़ मुकदमे इस समय district court, high court, supreme court में चल रहे हैं। पाँच करोड़ मुकदमे का मतलब पाँच करोड़ परिवार टेंशन में है। एक परिवार में एवरेज छः आदमी मान के चलिए, माता पिता, पति पत्नी, दो बच्चे, यानी तीस करोड़ लोग district court, high court, supreme court में जो मुकदमे पेंडिंग है उससे परेशान है।
हम्म।
और इतने ही पाँच करोड़ केस चल रहे हैं आपका एसडीएम के यहाँ, तहसीलदार के यहाँ, एडीएम के यहाँ, डीएम के यहाँ, चकबंदी अधिकारी के यहाँ, एसओसी के यहाँ, डीडीसी के यहाँ, कमिश्नर के यहाँ। तो पाँच करोड़ इधर पेंडिंग है, पाँच करोड़ इधर पेंडिंग है, कुल दस करोड़ मुकदमे पेंडिंग है। आप सोच लीजिए जरा, क्यों? क्योंकि कानून घटिया है, न्यायिक व्यवस्था सड़ी हुई है, पुलिस व्यवस्था सड़ी हुई है। इसलिए मैं कहता हूँ सबसे पहले भारत में कॉन्स्टिट्यूशन में थोड़ा बदलाव करना चाहिए और भारत में झूठ, झूठी शिकायत को गंभीर अपराध घोषित करना चाहिए, झूठे एफआईआर को गंभीर अपराध घोषित करना चाहिए, झूठी जांच को गंभीर अपराध घोषित करना चाहिए।
हम्म।
एक कानून बन जाए कि झूठी शिकायत करना गंभीर अपराध है, झूठी गवाही देना गंभीर अपराध है, पुलिस के द्वारा झूठी जांच करना गंभीर अपराध है, झूठी चार्जशीट फाइल करना गंभीर अपराध है, झूठा हलफनामा दाखिल करना गंभीर गंभीर अपराध है और जजों के द्वारा गलत फैसला देना भी गंभीर अपराध है।
हम्म।
कई बार ऐसा देखा गया है जज पैसे लेके गलत फैसला देते हैं। जिस दिन हमने इसको गंभीर अपराध घोषित कर दिया ना, दस से बीस साल सजा का, फिफ्टी परसेंट मुकदमे ऐसे ही खत्म हो जाएंगे। आज अगर कानून बना दिया जाए और ये कह दिया जाए भैया तीन महीने का टाइम है, तीन महीने के अंदर जिन लोगों ने कुछ गड़बड़ किया है ठीक कर लो, जी झूठी वसीयत लिखाया है वापस ले लो, झूठी गवाही दिया है वापस ले लो, झूठी शिकायत किया है वापस ले लो, झूठी चार्जशीट फाइल किया वापस ले लो, तीन महीने के अंदर टाइम दिए सब अपना अपना मुकदमा वापस ले लेंगे। न जज की संख्या बढ़ानी पड़ेगी, न कोर्ट की संख्या बढ़ानी पड़ेगी, न स्टाफ बढ़ाना पड़ेगा, कुछ नहीं बढ़ाना पड़ेगा।
भारत का संविधान बना है जनता के लिए। भारत का संविधान बना है कि लोग भारत में शांति से रह सकें, खुशहाली से रह सकें। ये कह सकते हैं कि संविधान निर्माताओं का जो उद्देश्य था वो था कि भारत में राम राज्य की स्थापना हो, मतलब न कोई एक दूसरे के खिलाफ अपराध करे, न भ्रष्टाचार हो।
हम्म।
भाई राम राज्य जो हम बार बार कहते हैं उसका मतलब ही यही हुआ ना, न घूसखोरी हो, न जमाखोरी हो, न मिलावटखोरी हो, न कालाबाजारी हो, न नशा तस्करी हो, न मानव तस्करी हो, न अपराध हो, न अवैध हथियारों का कारोबार हो, ये नहीं होना चाहिए।
हम्म।
ये जो भ्रष्टाचार अपराध जो कुछ है, अलगाववाद, कट्टरवाद, जिहाद, मजहबी उन्माद, ये तूतू मैं मैं करके नहीं रुकेगा, आरोप प्रत्यारोप करके नहीं रुकेगा, बतौलेबाजी करने से नहीं रुकेगा, भाषणबाजी करने से नहीं रुकेगा, ये केवल और केवल रुकेगा अच्छे कानून से।
हम्म।
हम लोग कहते हैं भारत में कलयुग चल रहा है, कलयुग चल रहा है, ऐसे कहते नहीं भाई भारत में कलयुग आ गया, घोर कलयुग चल रहा है, बहुत अपराध है, घोर कलयुग है, मर्डर हो गया, घोर कलयुग है, बच्ची के साथ बलात्कार हो गया, घोर कलयुग, ऐसे बोलते हैं।
हम्म।
ये बताइए जापान में छोटी बच्ची के साथ बलात्कार क्यों नहीं होता? सिंगापुर में छोटी बच्ची के साथ बलात्कार क्यों नहीं होता? जापान में लड़कियों का अपहरण क्यों नहीं होता? सिंगापुर में ड्रग स्मगलिंग क्यों नहीं होती?
हम्म।
मेरे मेरे हिसाब से जापान में सतयुग चल रहा है, मेरे हिसाब से सिंगापुर में भी सतयुग है।
हाँ, आपने एक उदाहरण भी दिया था, मैंने सुना था कि कहीं पर 900 ग्राम अफीम गांजे के हाँ जी जी, मुझे वो उदाहरण बड़ा अच्छा लगा और मुझे अ, समझ में आया कि अगर ऐसी कानून व्यवस्था यहाँ भी होती, इस तरीके की सज़ा दी जाती तो और बेहतर हो सकती है तस्वीर।
सिंगापुर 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 में एक व्यक्ति के पास 900 ग्राम गांजा मिला, वो कॉलेज में के आसपास गांजा बेच रहा था वहाँ के स्टूडेंट्स को।
हम्म।
900 ग्राम गांजा मिला और फांसी दे दिया उन्होंने उठा के। दोबारा कोई सिंगापुर में गांजा लेके जाएगा क्या?
बिल्कुल नहीं।
और भारत का ऐसा कोई यूनिवर्सिटी नहीं है, कोई कॉलेज नहीं है, कोई engineering college, medical college, law college, simple BA, BSc, BCom वाले कॉलेज, मैनेजमेंट कॉलेज, जहाँ पे गांजा, चरस, अफीम, कोकीन का जाल नहीं फैल चुका है।
हम्म।
लाखों माँ बाप नशेड़ी बच्चों से परेशान हैं, लाखों बहनें नशेड़ी पतियों से परेशान हैं, लाखों बच्चे नशेड़ी बाप से परेशान हैं, नशेड़ी भाई से परेशान हैं, बहनें भाई, तो मतलब वो क्यों? ये ड्रग स्मगलिंग कोई विश्वव्यापी समस्या नहीं है, ये भारत में है। इसका मतलब इसका इलाज है, लाइलाज समस्या नहीं। मेरा ये मानना अगर कोई समस्या भारत में है और पूरी दुनिया में नहीं है तो इसका मतलब वो समस्या लाइलाज नहीं है, यानी उस उस समस्या का इलाज है, हमारे यहाँ वो नहीं हो रहा है।
हम्म।
इसका मतलब अगर कोई बीमारी भारत में है और सिंगापुर में नहीं है, ड्रग स्मगलिंग भारत में है, सिंगापुर में नहीं है, इसका मतलब हमारी दवा गड़बड़ है।
हम्म।
सिंगापुर की दवा अच्छी है।
हम्म।
बीमारी डॉक्टर ठीक नहीं करता, बीमारी दवाई से ठीक होती है। ये हम लोगों के दिमाग में हो गया कि डॉक्टर अच्छा है, डॉक्टर अच्छा है, कोई डॉक्टर अच्छा अच्छा नहीं होता, कोई डॉक्टर थोड़ी बीमारी ठीक करता है, बीमारी दवाई ठीक करती है।
हम्म।
शरीर के अंदर दवा जाती है, शरीर के अंदर इंजेक्शन जाता है। वैसे ही सिंगापुर अच्छा है हमसे, शांति है, समृद्धि है, इसका मतलब वहाँ का शासक अच्छा है ऐसा नहीं है, इसका मतलब वहाँ कानून अच्छा है।
हम्म।
जापान में शांति है, समृद्धि है, खुशहाली है, भ्रष्टाचार नहीं है, अपराध नहीं है, नशा तस्करी नहीं है, मानव तस्करी नहीं है, इसका मतलब नहीं कि उनका शासक हमारे शासक से ज़्यादा अच्छा है, इसका मतलब उनका कानून ज़्यादा अच्छा है। फिनलैंड हमसे अच्छा है या न्यूजीलैंड हमसे अच्छा है, वहाँ भ्रष्टाचार अपराध नहीं है, इसका मतलब उनका कानून अच्छा है, उनकी शिक्षा व्यवस्था अच्छी है।
हम्म।
किसी भी देश को बदलने का दो ही तरीका होता है, शिक्षा में संस्कार हो और कानून का खौफ हो, दो ही तरीका होता है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
शिक्षा ऐसी हो आपको ईमानदारी सिखाए और कानून ऐसा हो कि अगर भ्रष्टाचार किया तो फांसी पे लटका देंगे। शिक्षा ऐसी हो बहन बेटियों की इज्जत करना सिखाए और कानून ऐसा हो कि अगर बहन बेटियों के साथ कुछ गड़बड़ किया, छेड़छाड़ किया, लटका देंगे तुम्हें, और वो भी 20 साल 30 साल के बाद नहीं, 6 महीने साल भर के अंदर।
हम्म।
तो मेरा तो यही है कि भारत में जस्टिस विद इन ईयर होना चाहिए। जस्टिस विद इन ईयर संभव है, एक साल के अंदर मुकदमे का फैसला हो सकता है, हाई कोर्ट में भी हो सकता है, सुप्रीम कोर्ट में भी हो सकता है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में भी हो सकता है। केवल इतना करना पड़ेगा, झूठ को गंभीर अपराध घोषित करना पड़ेगा और झूठ पकड़ने के लिए नार्को पॉलीग्राफ ब्रेन मैपिंग कानून बनाना पड़ेगा।
हम्म।
हर जिले में narco polygraph brain mapping lab बनाना पड़ेगा। इतना कर दे, जस्टिस विद इन ईयर शुरू हो जाएगा। जस्टिस विद इन ईयर लागू हुआ तो भारत में अपने आप वो कहते हैं जैसे जापान में सतयुग है, सिंगापुर में सतयुग है, यहाँ का भी कलयुग भाग जाएगा, यहाँ भी सतयुग आ जाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म, बिल्कुल अश्वनी जी, अगर सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ वकील अश्वनी उपाध्याय जी से मैं पूछूं कि उनके विचार से पांच ऐसे कौन से कानून हैं जिन्हें बदलने पर, संशोधन करने पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को एक बार सोचना चाहिए, तो आपकी क्या राय होगी? आप मुझे बताइए वो पांच कानून कौन से ऐसे होंगे?
मेरा मानना है सबसे पहले भारत में शिक्षा व्यवस्था समान होनी चाहिए।
हम्म।
भारत में पहले समान शिक्षा लागू थी। भगवान राम और निषाद राज एक राज परिवार के थे, एक गरीब परिवार के, एक साथ एक ही गुरुकुल में पढ़ते थे।
हम्म।
कृष्ण और सुदामा एक गरीब एक अमीर एक ही साथ गुरुकुल में पढ़ते थे, ठीक है। लेकिन आज की डेट में मंत्री के बच्चे की किताब अलग होती है, संतरी के बच्चे की किताब अलग होती है, क्लर्क के बच्चे की अलग किताब होती है, कलेक्टर के बच्चे की अलग किताब होती है, गरीब के बच्चे की अलग किताब है, अमीर के बच्चे की अलग किताब है। मेरा ये मानना है भारत में शांति, समृद्धि, खुशहाली तब आएगी जब मेरे बेटे की किताब मेरे क्लर्क के बेटे की किताब एक होगी, मेरे बेटे की किताब मेरे ड्राइवर के बेटे की एक किताब होगी।
हम्म।
तो भारत में सबसे पहले समान शिक्षा लागू होनी चाहिए। शिक्षा के मामले में कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए। One nation one education board होना चाहिए, वन नेशन वन सिलेबस होना चाहिए, वन नेशन वन करिकुलम होना चाहिए। हाँ, गुजरात वाला गुजराती में पढ़ेगा, महाराष्ट्र वाला मराठी में पढ़ेगा, बंगाल वाला बंगाली में पढ़ेगा, तमिलनाडु वाला तमिल अपनी भाषा में पढ़ेगा, सब अपनी अपनी मातृभाषा में पढ़ेगा।
हम्म।
सिलेबस और करिकुलम एक समान होना चाहिए। ये दो कारणों से। पहला, संविधान यही कहता है, संविधान कहता है सबको समान अवसर दो।
हम्म।
जितने कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं उनका पेपर एक होता है, चाहे आपका इंजीनियरिंग का है, चाहे मेडिकल का है, चाहे क्लैट का है, चाहे बैंकिंग है, आई ए एस है, I P S, जितने भी। जब कॉम्पिटिटिव एग्जाम एक है तो आप बारहवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं, दसवीं फिर अलग अलग किताब क्यों पढ़ा रहे हो भैया? आप ऐसी व्यवस्था करो ना कि जो पढ़ाओ वही कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछो और जो पूछो वही पढ़ाओ।
लेकिन कोचिंग माफियाओं ने ऐसा धंधा सेट कर दिया, पाँच लाख करोड़ का भारत में कोचिंग का धंधा चल रहा है कि जो पढ़ाया जाता है वो पूछा नहीं जाता, जो पूछा जाता है पढ़ाया नहीं जाता। ये बंद होना चाहिए। तो इसलिए पहला मेरा यह है, भारत में समान शिक्षा लागू हो। दूसरा मेरा है, समान चिकित्सा व्यवस्था लागू हो। वर्तमान जो एलोपैथिक मेडिसिन सिस्टम है, ये क्योर पे काम करता है, प्रिवेंशन पे काम नहीं करता। और हम बचपन से एक चीज़ पढ़ते आए हैं, prevention is better than cure, ठीक है।
क्यों?
एलोपैथिक सिस्टम प्रिवेंशन नहीं करता। हॉस्पिटल बनाना, इससे बीमारी नहीं रुकेगी, क्योंकि आदमी बीमार होगा तब हॉस्पिटल में जाएगा।
हम्म।
व्यवस्था ऐसी होनी चाहिए कि बीमार ना हो।
बीमार ना हो, बिल्कुल।
हमें ज़्यादा डॉक्टर नहीं चाहिए, हमें ज़्यादा हॉस्पिटल नहीं चाहिए, हमें वास फिर से, इसलिए मेरा ये मानना है कि भारत में इंटीग्रेटेड हेल्थ केयर सिस्टम शुरू होना चाहिए। जैसे मेरी समान शिक्षा पे पीआईएल चल रही है, ऐसे मेरी समान चिकित्सा पे भी एक पीआईएल चल रही है।
हम्म।
मैंने उसमें ये मांग किया है कि आप मेडिकल के कोर्स में जो फर्स्ट ईयर का कोर्स है उसको कॉमन करिए। फर्स्ट ईयर के कोर्स में आप महर्षि चरक को पढ़ाइए, महर्षि सुश्रुत को पढ़ाइए, महर्षि शारंगधर को पढ़ाइए, महर्षि माधवकर को पढ़ाइए, वाग्भट जी को पढ़ाइए, भाव प्रकाश को पढ़ाइए, धन्वंतरी जी को पढ़ाइए। आप सोचिए ज़रा, भारतीय चिकित्सा का मतलब योग, आयुर्वेद, नेचुरोपैथी, ये है।
हम्म।
आयुर्वेद के जनक कौन? महर्षि धन्वंतरी।
हम्म।
धन्वंतरी का जन्मदिन होता है धनतेरस को। हम धनतेरस को सिक्का खरीदते हैं, हम धनतेरस को झाड़ू खरीदते हैं। भारत में सोचिए कितनी बड़ी धनतेरस जो है वो धन्वंतरी जी की जयंती है और उस दिन हमें अपने स्वास्थ्य पे ध्यान देना चाहिए। हम वो भूल चुके हैं, हम पूरी तरीके से उस पर केवल झाड़ू खरीद रहे हैं, सिक्का खरीद रहे हैं, मोटर खरीद रहे हैं, गाड़ी खरीद, सब बोला ऐसे लगता है धनतेरस केवल खरीदने और व्यापार करने का स्वास्थ्य कोई लेना देना नहीं। हम अपने भारतीय चिकित्सा को पूरी तरीके भूल चुके हैं। इसलिए मैंने कहा है कि फर्स्ट ईयर का सिलेबस कॉमन करिए, उसमें भारतीय चिकित्सा सबको पढ़ाइए। प्राइमरी के सिलेबस में योग अनिवार्य करिए। एक मेरी पीआईएल इस पर भी चल रही है। प्राइमरी में आप सबसे पहले ये पढ़ाइए क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, कैसे आदमी स्वस्थ रहे, कौन सा योग करना चाहिए, कैसे प्राणायाम करना चाहिए, कैसे व्यायाम करना चाहिए, कैसे जीवन जीना चाहिए, कब उठना चाहिए, क्या करना चाहिए। सूर्य नमस्कार के फायदे हमारे बच्चों को नहीं पता, जिम जाना हमारे बच्चों को पता है। क्यों? क्योंकि जिम का प्रचार हो गया, सूर्य नमस्कार का प्रचार नहीं हुआ। मेरा ये मानना है कि भारत में सबसे ज़रूरत यह है कि प्रत्येक गांव, प्रत्येक वार्ड में एक योग मित्र नियुक्त किया जाए। शिक्षा मित्र तो स्कूलों में नियुक्त हो गए हैं, लेकिन योग मित्र नहीं हुआ।
हम्म।
अगर सभी स्कूलों में योग मित्र कर दिया जाए, पुरुषों की बीमारियां भी कम होंगी, महिलाओं की बीमारियां भी कम होंगी। अभी आप सरकारी हॉस्पिटल जाके देखिए, गरीब महिलाएं लाइन लगा के वहाँ खड़ी रहती हैं, सुबह तीन तीन घंटा तो उनका जो है पर्ची कटवाने में खर्च हो जा रहा है। व्यवस्था ऐसी हो, इसलिए एजुकेशन सिस्टम में हमें एक इंटीग्रेटेड हेल्थ केयर सिस्टम लाना चाहिए। हमें पुरानी अपनी आहार चिकित्सा, सूर्य चिकित्सा, नाड़ी चिकित्सा, योग चिकित्सा, ये जो हमारी चिकित्सा पद्धति थी उसको फिर से बहाल करना चाहिए। तो दूसरा मेरा ये मानना है कि भारत में एक यूनिफॉर्म एजुकेशन के साथ साथ यूनिफॉर्म हेल्थ केयर सिस्टम लागू होना चाहिए। तीसरा मेरा ये मानना है कि भारत में एक समान नागरिक संहिता होनी चाहिए।
अट्ठारह का शरीयत एक्ट आज भी चल रहा है। संविधान से पहले बना। संविधान तो अठारह सौ उन्नीस सौ पचास में बना है। कानून चल रहा है उन्नीस सौ सैंतीस में शरीयत एक्ट। पारसी मैरिज एक्ट 1936 वाला चल रहा है। क्रिश्चियन मैरिज एक्ट अठारह सौ बहत्तर का चल रहा है। इतने लंबे पुराने कानून नहीं चाहिए। पूरी दुनिया में ऐसे पुराने कानून नहीं चलते ऐसे भारत में चल रहा है। और फिर जब संविधान लागू हो गया, संविधान दो शब्दों से मिलकर बना है, समविधान का मतलब संविधान। सबके लिए एक समान विधान होना चाहिए। जब समान विधान होना चाहिए तो फिर हम काहे लिए चल रहे हैं? हिंदू का अलग विधान, मुस्लिम का अलग विधान, पारसी का अलग विधान, ईसाई का अलग विधान। और उसमें भी अलग अलग विधान में शादी शादी विवाह का अलग कानून, गुजारा भत्ता का अलग कानून, बच्चे का गोद लेने का अलग कानून, विरासत का अलग कानून, वसीयत का अलग कानून, किस किस आधार पे ग्राउंड होगा, कैसे तलाक होगा उसका अलग कानून, कैसे कैसे डिवोर्स होगा उसका अलग कानून, ये बंद होना चाहिए।
हम्म।
ये जो घटिया कानूनों का मकड़ जाल चल रहा है बंद होना चाहिए। भारत में एक समान नागरिक संहिता होनी चाहिए। Age of marriage, Hindu, Muslim, Parsi, ईसाई, लड़का, लड़की, मिनिमम एज ऑफ़ मैरिज सबकी समान होनी चाहिए। अगर शादी बढ़िया चल रही तो कोई बात ही नहीं, लेकिन शादी अगर टूट रही है तो किस किस ग्राउंड पे डिवोर्स होगा, ये सबके लिए एक समान होना चाहिए, हिंदू, मुस्लिम, पारसी, ईसाई के लिए। अगर शादी टूट रही है तो गुजारा भत्ता मिलेगा कि नहीं मिलेगा, इसका जो फार्मूला हिंदू, मुस्लिम, पारसी, ईसाई के लिए एक समान होना चाहिए।
हम्म।
बच्चे के गोद लेने का अधिकार, बच्चे के भरण पोषण का अधिकार, वो अधिकार सबके लिए समान होना चाहिए, वो हिंदू बेटी हो, मुस्लिम बेटी हो, पारसी बेटी हो या ईसाई बेटी हो। माता पिता की देखभाल का अधिकार, ये सबके लिए एक समान होना चाहिए। एक पति एक पत्नी का नियम, ये सबके लिए एक समान होना चाहिए। अब से एक पति एक पत्नी पे जब बात होती है तो लोग इसको तुष्टि सांप्रदायिक तरीके से देखते हैं।
हम्म।
भाई भारत में इस समय एक हज़ार लड़के पे 930 लड़कियां हैं, यानी सत्तर लड़कों की शादी तो ऐसे नहीं होती है।
हम्म।
अब इसमें अगर कोई दो शादी कर लेगा, कोई तीन कर लेगा, तो सत्तर तो वैसे ही पहले छूटे हुए थे, फिर तो और कम गड़बड़ हो जाएगा ना, तो इम्बैलेंस हो जाएगा। नेचर का इम्बैलेंस, नेचर का बैलेंस ज़रूरी है। नेचर का बैलेंस इसीलिए रखा गया है। एक हज-, नेचर ने किया हुआ भाई एक हज़ार बेटा हो रहा है, नौ सौ तीस लड़कियां हो रही हैं, सत्तर चलो ठीक है, सत्तर साधु सन्यासी बन जाएंगे, कुछ और कर लेंगे, लेकिन कम से कम नौ सौ तीस तो अपना परिवार बसाएंगे, नेचर को आगे बढ़ाएंगे ना। तो मेरा ये मानना एक पति एक पत्नी का नियम सब पे लागू होना चाहिए। जो विदेशी कुरीतियाँ चल रही हैं, भारत में जो कुरीतियाँ शुरू हुई इस पे कानून बना। छुआछूत भारत में शुरू हुआ, कानून बन गया। भारत में सती प्रथा शुरू हो गई कुरीति, हालांकि मुगलों के डर से शुरू हुई थी, उस पर भी कानून बन गया।
हम्म।
तो जो कुरीतियाँ भारत में शुरू हुई उस पर कानून बना, लेकिन जो कुरीतियाँ मुगलों के साथ भारत में आई, जैसे तीन तलाक, तलाक हसन, तलाक हसन, तलाक बाइन, तलाक किनाया, मुता, मिस्यार, तहर्रुस, ठीक है, ये ये कुरीतियाँ भारत की नहीं है, विदेशों से आई।
हम्म। हम्म।
विदेशी आए, कुरीति शुरू हुई, विदेशी चले गए तो कुरीति चली जानी चाहिए।
हम्म।
अब विदेशी तो चले गए लेकिन कुरीति नहीं गई है, इसलिए सारी कुरीतियों को खत्म करके एक one nation one civil code होना चाहिए।
मेरा ये मानना है कि भारत में 50 परसेंट समस्याओं का जो रूट काज है वो है ओवर पॉपुलेशन,
जनसंख्या विस्फोट जिसे आप कहते हैं।
जनसंख्या विस्फोट। हाँ, आंकड़े उठा के आप देख लीजिए, इस समय भारत में नब्बे हज़ार बच्चे रोज पैदा हो रहे हैं, यानी 2024 में लगभग साढ़े तीन करोड़ बच्चे पैदा हो जाएँगे।
हम्म।
सरकार जब तक दो करोड़ घर बनाती है ना, तब तक दस करोड़ बेघर पैदा हो जाते हैं।
लेकिन इसके लिए कहा जाता है कि सिर्फ मुसलमानों को टारगेट किया जा रहा है। अगर सरकार ये कह रही है कि जनसंख्या विस्फोट होता है या फिर ऐसा कुछ है तो सिर्फ आप मुस्लिम्स को टारगेट कर रहे हैं।
देखिए, जो कानून बनेगा वो केवल मुस्लिम के लिए नहीं बनेगा, बड़ी सीधी सी बात है।
हम्म।
केवल मुस्लिम्स की जनसंख्या नियंत्रण के लिए कानून बनेगा, सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज हो जाएगा, खत्म हो जाएगा।
हम्म।
रिलीजन के आधार, मेरा तो मानना है कि कोई भी कानून जेंडर न्यूट्रल, रिलीजन न्यूट्रल होना चाहिए। कभी भी किसी एक कम्युनिटी के लिए कोई कानून होना नहीं चाहिए।
हम्म।
जब आप कम्युनिटी के लिए कानून बनाते हैं ना, तो वहीं तुष्टिकरण शुरू हो जाता है। इसलिए मेरा मानना है जो कानून हो वो जेंडर न्यूट्रल हो और रिलीजन न्यूट्रल हो, सबके लिए एक जैसा होना चाहिए।
हम्म।
अगर हम दो हमारे दो लागू हो रहा है वो सबके लिए होना चाहिए, हिंदू मुस्लिम पारसी ईसाई सबके लिए होना चाहिए। अब पॉलिटिकल लोग उसका मिस इंटरप्रिटेशन करते रहते हैं तो उनकी दुकान उसी से चलानी है, जब तक वो हिंदू मुस्लिम नहीं कर लेंगे उनका काम नहीं चलेगा।
हम्म।
मैं तो इसलिए कह रहा हूँ, भारत में ज़मीन केवल दो परसेंट है, पानी हमारे पास केवल चार परसेंट है, जनसंख्या हमारी बीस परसेंट हो चुकी है, यानी दो परसेंट जमीन है और रहने वाले बीस परसेंट, चार परसेंट पानी है और पीने वाले बीस परसेंट।
हम्म। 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 हम्म।
तो पानी की समस्या शुरू हो चुकी है, ज़मीन की समस्या शुरू हो चुकी है, एक एक बिस्वा के लिए मर्डर शुरू हो चुका है, छोटी छोटी ज़मीन के टुकड़े के लिए मर्डर शुरू हो चुका है, बहुत बड़ी समस्या आ चुकी है। दूसरा, अगर आप रूट काज एनालिसिस करिए, प्रॉब्लम के रूट काज पे जाइए, जल जंगल ज़मीन की समस्या रूट काज जनसंख्या विस्फोट है, रोटी कपड़ा मकान की समस्या, गरीबी की समस्या, भूखमरी की समस्या, कुपोषण की समस्या, प्रदूषण की समस्या, air pollution, water pollution, noise pollution, बढ़ते हुए क्राइम की समस्या, अवैध निर्माण की समस्या, अवैध कारोबार की समस्या, इन सभी समस्याओं का रूट काज जो है जनसंख्या विस्फोट है।
हर जगह। हम्म।
वो इसलिए कह रहा हूँ कि मैंने बहुत सारे जेलों में सर्वे कराया अपने पर्सनल एफर्ट के ज़रिए, तो वहाँ मैंने देखा हम दो हमारे दो वाले बहुत कम लोग वहाँ पे, उनके बच्चे बहुत कम हैं जो वास्तव में वहाँ जेल में पढ़ रहे हैं। ज़्यादातर जेल में वो बच्चे हैं जो ज़्यादा वहाँ बच्चे रहे हैं, पता चला घर में कमाने वाला एक हो गए बच्चे दस बारह, और होता भी है भाई आपके पास अगर दो कमरे का मकान है, हो गए बारह बच्चे, तो बच्चे ठीक से सो नहीं पाएंगे।
हम्म।
आपकी कमाई चार सौ रुपये पाँच सौ रुपये दिन की है और हो गए बच्चे बारह, ना उनको ठीक से दूध मिले।
नहीं, वो तो ये कहते हैं कि अल्लाह की देन है, अल्लाह खाना पीना सब देगा।
नहीं, अल्लाह कर अल्लाह खाना पीना सब देता, फिर अल्लाह गरीबी क्यों दे रहा है, अल्लाह भूखमरी क्यों दे रहा है, अल्लाह कुपोषण क्यों दे रहा है, अल्लाह प्रदूषण क्यों दे रहा है?
हम्म। हम्म।
केवल बच्चा अल्लाह दे रहा है और बाकी जितनी समस्याएं अल्लाह, मुझे नहीं लगता ये है। आ, अब इसी पे इसलिए गंभीरता के साथ चर्चा करना चाहिए। तो मेरा मानना है कि समान शिक्षा, समान चिकित्सा, समान नागरिक संहिता के बाद सबसे ज़रूरी कानून है वो है जनसंख्या नियंत्रण कानून।
चिकित्सा।
और एक मेरा ये मानना है कि घुसपैठ के खिलाफ कठोर कानून ज़रूरी है और धर्मांतरण के खिलाफ कठोर कानून ज़रूरी है।
हम्म।
धर्मांतरण घुसपैठ रोकने के लिए आप अलग से कानून मत बनाओ, एक आप सिंपल कानून बनाओ, one nation one penal code, एक देश एक दंड संहिता। हमने क्या किया है, कानूनों का मकड़जाल बना रखा है। इतना कानून बना दिया है कि न पुलिस वाला जो एफआईआर करता है उसको समझ में आ रहा है, न जो जांच करता है इंस्पेक्टर उसको समझ में आती है, न वकीलों को समझ में आता है, न जज को समझ में आता है। पूरा घटिया का। मेरा ये कहना है कि जितने भी आपके भ्रष्टाचार अपराध के कानून हैं सबके लिए मर्ज करके one nation one penal code.
हम्म। हम्म।
जैसे आप डायरी यूज़ करती हैं, बारह महीने की एक ही डायरी होती है। अगर बारह महीने की बारह डायरी हो जाए ना, उसको मैनेज करना, मेंटेन करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा।
हम्म।
लेकिन हमने बारह महीने को क्लब करके एक में डाल दिया तो सिंपल एक डायरी हाथ में लेके चल सकते हैं। हमारे देश में क्या हो रहा है, घूसखोरी का अलग, जमाखोरी का अलग कानून, मिलावटखोरी अलग कानून, कालाबाजारी अलग कानून, नशा तस्करी का अलग कानून, मानव तस्करी का अलग कानून, सोना तस्करी का अलग कानून, धर्मांतरण का अलग कानून, घुसपैठ का अलग कानून, अवैध निर्माण का अलग कानून, मतलब जितने अपराध उतने कानून बना दिए।
हम्म।
कई बार जज भी भूल जाते हैं कि कौन से अपराध में कितने कानून, कई बार सिपाही भूल जाता है, ठीक से एफआईआर नहीं लिखा जाता, ठीक से जांच नहीं होती। तो one nation one penal code होना चाहिए, उसी में एक चैप्टर घुसपैठ होना चाहिए और घुसपैठ और एक चैप्टर धर्मांतरण होना चाहिए। मेरा ये मानना है घुसपैठ और धर्मांतरण ये राष्ट्र की सुरक्षा के लिए खतरा है। घुसपैठ और धर्मांतरण देश की एकता अखंडता के लिए खतरा है। घुसपैठ और धर्मांतरण ये अपने आप में वेजिंग वॉर है, क्योंकि मुगलों ने भी आके यहाँ पे घुसपैठ किया और बाद में धर्मांतरण कराया।
हम्म।
आप पूरे मुगलों को देख लीजिए, पहले वो घुसपैठ किए, शासन सत्ता अपने हाथ में ले लिया और फिर क्या किया, तलवार के दम में धर्मांतरण कराया।
हम्म।
ईस्ट इंडिया कंपनी आई, अंग्रेज आए, पहले घुसपैठ किया, सत्ता अपने हाथ में लिया और फिर कन्वर्जन कराया। तो जैसे मुगलों ने इस्लाम को बढ़ाया यहाँ पे, ऐसे अंग्रेजों ने क्रिश्चियनिटी को बढ़ाया। सफर कौन के हुआ? भारत के लोग। अब इसमें धर्म की बात नहीं है, रिलीजन की बात नहीं है। सवाल ये है कि जब हम, हमारी संस्कृति है वसुधैव कुटुंबकम की, हमारी संस्कृति है सर्वमंगल मांगल्य, सबका कल्याण हो। हम ये नहीं कहते, जैसे उदाहरण में भारत में जब पूजा पाठ होती है तो जयकारा बोलते हैं, धर्म की जय हो, अधर्म का नाश हो, प्राणियों में सद्भावना हो, विश्व का कल्याण हो।
हम्म। अधर्म का नाश हो, प्राणियों में सद्भावना, विश्व का कल्याण।
कभी हिंदू ये नहीं कहते हिंदुओं की जय हो, गैर हिंदुओं का नाश हो, हिंदुओं में सद्भावना हो, हिंदुओं का कल्याण हो, ऐसा नहीं बोलते।
हम्म।
क्या बोलते? धर्म की जय हो। ये जो सोच है ये सबकी नहीं है। बाइबल में वसुधैव कुटुंबकम का कॉन्सेप्ट नहीं है, बाइबल में नारी तू नारायणी का कॉन्सेप्ट नहीं है।
हम्म।
दुनिया में 1100 रिलीजन है, हिंदू धर्म के अलावा किसी में महिलाओं की पूजा नहीं होती है।
केवल और केवल सनातन धर्म में ही लक्ष्मी के रूप में, सरस्वती के रूप में, दुर्गा के रूप में फीमेल गॉडेस की पूजा होती है, बाकी दस सौ निन्यानवे और कहीं पे भी नहीं। कुछ रिलीजन में तो महिलाओं की पूजा करना छोड़िए, उनको खुद भी प्रेयर का राइट नहीं है। इसलिए भारत की संस्कृति मजबूत होनी चाहिए। और घुसपैठ, धर्मांतरण, जनसंख्या विस्फोट, ये हमारी संस्कृति के लिए खतरा है।
आप किसी एक चैनल से बातचीत कर रहे थे तो मैंने देखा कि जब घुसपैठियों की बात हुई तो आपने कहा कि राहुल गांधी हों, जैसे सी ए ए, एन आर सी या यू सी सी, जब इनकी बात आती है तो राहुल गांधी, स्टालिन और केजरीवाल, ऐसे लोगों को हिंदुओं से नफरत है। और घुसपैठिए जो हैं उनको दिल्ली में सबसे ज़्यादा, आपने एक आंकड़ा बताया कि दिल्ली में सबसे ज़्यादा घुसपैठिए हैं, तो क्या, जबकि विपक्ष का ये कहना है कि इस तरीके के कानून इसलिए पार्टी ला रही है, भाजपा ला रही है ताकि मुसलमान जो है उन्हें देश से बाहर किया जाए, ये नफरत है मुसलमानों के खिलाफ।
देखिए, पहली बात तो मैं अब तक मेरी 200 पीआईएल हो चुकी है।
हम्म।
मैं उन्हीं विषयों पे बोलता हूँ जिस पे मेरी पीआईएल हो चुकी होती है। और जब हम पीआईएल फाइल करते हैं तो सब कुछ एफिडेविट पे लिख के देते हैं, रिटर्न में।
हम्म।
हम ऐसे नहीं कि लफाजी वाला काम नहीं करते। 2017 से मेरी पीआईएल सुप्रीम कोर्ट में चल रही है, आज भी वो पेंडिंग है, जिसमें मैंने कहा था कि पाँच करोड़ घुसपैठिए भारत में आ चुके हैं 2017 में। बांग्लादेशी ज़्यादा है, रोहिंग्या उसमें थोड़े कम है। 2024 आ चुका है, अब उनकी संख्या और बढ़ चुकी है। मैं कांग्रेस को क्यों कहता हूँ, असम में 60 लाख उस समय बांग्लादेशी थे, उनको निकालने की बजाय राजीव गांधी जी, जिसको उन्नीस सौ चौरासी में 404 सीट मिली थी, उन्होंने 1985 में सिटीजनशिप एक्ट में एक धारा जोड़ा सिक्स ए, और सिक्स ए जोड़ के उन्होंने 60 लाख बांग्लादेशियों को भारत का नागरिक बना दिया, जिसके कारण पूरे असम की डेमोग्राफी बदल गई है।
हम्म।
ये राहुल गांधी हों या दिल्ली की बात है, आज ही एक आंकड़ा आया हुआ है, ओखला विधानसभा में साठ हजार नए वोटर पैदा हो गए हैं पिछले पाँच साल के अंदर, सत्तर सॉरी सत्तर हजार वोटर। एक विधानसभा में सोचिए अगर सत्तर हजार नए वोटर आ गए एक तरफ शिफ्ट होके, तो बाकी सत्तर विधानसभा में और क्या क्या सिचुएशन होगी। ये लोग घुसपैठ खिलाफ कभी बोलते नहीं, जबकि घुसपैठ एक रियलिटी है।
हम्म।
ये लोग धर्मांतरण खिलाफ बोलते नहीं, जो एक रियलिटी है। जनसंख्या विस्फोट एक रियलिटी है। 18 बच्चे 20 बच्चे आज भी पैदा होते हैं। मैं आपको गाजियाबाद में दिखा सकता हूँ, आपको नोएडा में दिखा सकता हूँ, आपको दिल्ली में मैं परिवारों से मिलवा सकता हूँ। 15 बच्चे, 16 बच्चे, 18 बच्चे, अरे घर में कमाई नहीं। और हम कहते हैं जिसके पास कमाई भी हो तो भी 18 बच्चे, मतलब उस महिला की जान लोगे क्या भैया? उसको बच्चा पैदा करने की मशीन बना के रखा है, उसकी कोई ज़िंदगी नहीं है क्या? बस उसको बच्चे पैदा करवाने हैं। वो महिला है बेचारी, कुछ विरोध नहीं कर पा रही, कुछ कह नहीं पा रही, इसका मतलब तुम हर साल उससे बच्चा पैदा करवाओगे? फैक्ट्री बना रखा है उसको। इसके खिलाफ नहीं बोलते। भारत में घुसपैठ, धर्मांतरण, जनसंख्या विस्फोट, ये हमारे लिए बहुत बड़ा खतरा है। खतरा मैं इसलिए कह रहा हूँ कि नौ राज्यों की डेमोग्राफी बदल चुकी है। ये मेरी पीआईएल सुप्रीम कोर्ट में है, जहाँ मैंने कहा कि नौ राज्यों में हिंदुओं को माइनॉरिटी का दर्जा मिलना चाहिए। भारत में कुल 800 जिले हैं, 800 जिलों में से 200 जिलों की डेमोग्राफी बदल चुकी है। भारत में कुल 6000 तहसीलें हैं, 6000 तहसीलों में से 1500 तहसीलों की डेमोग्राफी बदल चुकी है। भारत के बॉर्डर पे कुल तीन तीन सौ तहसीलें हैं, मतलब हिमालय के बॉर्डर पे, नेपाल के बॉर्डर पे, बांग्लादेश के बॉर्डर पे, म्यांमार के बॉर्डर पे, लंका के इस समुद्र के बॉर्डर पे, उन 300 की 300 जो हमारे सराउंड बॉर्डर वाली तहसीलें हैं, उन 300 तहसीलों की डेमोग्राफी बदल चुकी है। भारत के अंदर भी बदल चुकी है। आप भारत के किसी भी लोकसभा क्षेत्र की 25 साल पुरानी वोटर लिस्ट और आज की वोटर लिस्ट उठा के देख लीजिए, उसमें कंपेयर करके देख लीजिए, आपको सीधा सीधा नजर आएगा डेमोग्राफी कितना बदली है। आप भारत के किसी विधानसभा की 25 साल पुरानी वोटर लिस्ट और आज की वोटर लिस्ट उठा लीजिए। भारत के किसी भी शहर के म्यूनसिपल वार्ड की 25 साल पुरानी वोटर लिस्ट और आज की वोटर लिस्ट उठा के देख लीजिए, आपको सीधा, आप जहां अभी आपका ऑफिस है इसी एरिया में जो म्यूनसिपल वार्ड है इसकी 25 साल पुरानी वोटर लिस्ट आज वोटर लिस्ट आई, आपको डेमोग्राफी साफ साफ बदलती नजर आएगी। ये हमारे लिए खतरा है। बात रिलीजन की नहीं है, बात सोच की है। मेरा ये मानना है जो भारत के संविधान में शब्द लिखा है ना, इक्वलिटी, सब एक समान है, जस्टिस, लिबर्टी, सबको बोलने सोचने की आज़ादी है, फ्रेटर्निटी, भाईचारा, और सबको न्याय मिले।
हम्म।
ये तभी हो सकता है जब घुसपैठ पे नियंत्रण हो, धर्मांतरण पे नियंत्रण हो, जनसंख्या पे नियंत्रण हो। ये कोई कम्युनल इशू नहीं है, ये नेशनल इशू है। और नेशनल के इशू में भारत के सभी पॉलिटिकल पार्टियों को, सभी नेताओं को एक होना चाहिए, लेकिन वोट बैंक की पॉलिटिक्स है तो कुछ लोग इसका विरोध करते हैं।
लेकिन अश्वनी जी, अब की बार 400 पार, लेकिन विपक्ष कहता है अगर 400 पार हुए तो संविधान को खतरा, लोकतंत्र को खतरा, एक एक जो आम नागरिक है उसकी आज़ादी को खतरा, और जो हमें बोलने की आज़ादी मिली हुई है उसको खतरा। मतलब अगर 400 पार हो गया तो सिर्फ खतरा है देश में, संविधान को तो सबसे ज़्यादा खतरा बताया जाता है।
ये कहावत है ना, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, ये तो वही बात हो गई।
हम्म।
सच्चाई तो ये है, कांग्रेस को जब जब मौका मिला है उसने अपने बहुमत का ऐसा दुरुपयोग किया है।
हम्म।
मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। जैसे ये बिल्डिंग है, मल्टी स्टोरी बिल्डिंग है, इस फ्लोर पे आपका ऑफिस है।
जी।
अब आपने इस ऑफिस, ये फ्लोर आपने ले लिया तो आपको अधिकार है कि आप कैमरा यहाँ लगा लो, उधर लगा लो, दाएं लगा लो, बाएं लगा लो, स्टूडियो लेफ्ट राइट शिफ्ट कर दो, ऑफिस दाएं बाएं कर लो, पेंट्री दाएं बाएं कर लो, ये आपका अधिकार है। क्या आपको ये अधिकार है कि आप इस बिल्डिंग की फाउंडेशन को बदल दो? बोलिए।
नहीं।
नहीं, आप फाउंडेशन नहीं बदल सकती। आप जिस फ्लोर पे हैं उस फ्लोर के इंटरनली आप जो बदलाव कर सकती कर सकती। संविधान 22 पार्ट है, 22 चैप्टर है।
संविधान निर्माताओं ने कहा था इस 22 चैप्टर में जो बदलाव करना है कर लेना, लेकिन संविधान का जो फाउंडेशन है, जिसको हम प्रियम्बल कहते हैं, प्रस्तावना कहते हैं, जो संविधान का बेसिक ढांचा है, बेसिक स्ट्रक्चर है, उसमें कोई बदलाव नहीं होगा, ये हमारे संविधान निर्माताओं ने कहा। इसलिए उन्होंने संविधान का जो प्रियम्बल उस पर डेट डाल दिया कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, आज हम ये प्रियम्बल एक्सेप्ट कर ले रहे हैं। तो संविधान निर्माताओं ने कहा आपको संविधान में हमने ढांचा प्रियम्बल में लिख दिया है, इस ढांचे के में कोई बदलाव नहीं होगा।
हम्म।
हाँ, ऊपर के जितने आपके चैप्टर में जो बदलाव करना, कांग्रेस ने उस ढांचे को बदला था 76 में। और कैसे बदला था? 75 में इमरजेंसी लगी हुई थी, सारे विपक्ष के नेता जेल में थे, लोकसभा का टेन्योर मार्च 76 में खत्म हो गया था और संविधान का प्रियम्बल दिसंबर 76 में बदला गया, यानी लोकसभा का टेन्योर जब मार्च में खत्म हुआ उसके नौ महीने के बाद। उसके पहले सुप्रीम कोर्ट दो बार कह चुका था संविधान के बेसिक स्ट्रक्चर में कोई छेड़छाड़ नहीं हो सकती, बेसिक स्ट्रक्चर नहीं बदला जा सकता, और बेसिक स्ट्रक्चर का मतलब प्रियम्बल। हमने उसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया हुआ है और ये बदलाव किया था इंदिरा गांधी ने, जिसके खानदान के लोग कह रहे हैं कि संविधान खतरे में है और संविधान लोकतंत्र खत्म हो जाएगा। संविधान तो उन्होंने, भारत के संविधान में हमारे देवी देवताओं के चित्र थे, भगवान राम की फ़ोटो थी, भगवान कृष्ण की फ़ोटो, महावीर की फ़ोटो, गौतम बुद्ध की फ़ोटो, छत्रपति शिवाजी महाराज की फ़ोटो, हनुमान जी की फ़ोटो, भगवान नटराज की फ़ोटो, हमारा गुरुकुल बना हुआ था, हमारा नालंदा यूनिवर्सिटी बना हुआ था, जेबू बैल नंदी बैल बना हुआ था, सबकी फ़ोटो थी, गंगा जी थी, राजा भरत की फ़ोटो थी, राजा विक्रमादित्य की फ़ोटो थी, ने, नेताजी सुभाष चंद्र बोस की फ़ोटो थी, झांसी की रानी की फ़ोटो थी, सब फ़ोटो थी।
हम्म।
सारे फ़ोटो को निकलवा दिया। क्यों? ये जो फ़ोटो थे ना, ये भारत के संस्कृति, भारत की परंपरा, उसके वाहक थे।
हम्म।
वो फ़ोटो बार बार आदमी हम संविधान खोलते हैं, हम अपने देवी देवताओं को देखते हैं, तो हमारे मन में एक थोड़ा सा वो रहता, भाव रहता, उसी भाव। और वो जो फ़ोटो थे वो बाकायदा उनका एक पर्पज भी था। उदाहरण के लिए चैप्टर 15 इलेक्शन से रिलेटेड है। इलेक्शन वाले पार्ट पे छत्रपति शिवाजी महाराज की फ़ोटो थी और गुरु गोविंद सिंह की फ़ोटो थी। उद्देश्य क्या था कि सारी पॉलिटिकल पार्टी छत्रपति शिवाजी महाराज गुरु गोविंद सिंह के आदर्शों पे चलेंगी। और चैप्टर 15 से वोटिंग का राइट भी मिलता है, तो वोटर क्या करेगा, वो ये देखेगा कौन सी पॉलिटिकल पार्टी छत्रपति शिवाजी महाराज गुरु गोविंद सिंह के रास्ते पर सबसे बढ़िया चल रही है, उसको वोट करेंगे। चित्र निकाल दिए। अब अगर उन चित्रों को वापस बहाल करना है तो आपको दो तिहाई लोकसभा में चाहिए, दो तिहाई राज्यसभा में चाहिए। राज्यसभा में एनडीए के पास 117 सांसद हैं, तो फिर दूसरा क्या रास्ता है, लोकसभा राज्यसभा का ज्वाइंट सेशन बुलाइए, वहाँ आपको 521 सांसद चाहिए।
हम्म।
तो 521 चाहिए, राज्यसभा में 117 है, इसका मतलब लोकसभा में आपको 404 चाहिए। अगर पूरी दुनिया में जितने देश हैं सबके एक एक, एक नाम है, भारत का दो नाम है ऑफिशियली, इंडिया और भारत।
हम्म।
अगर हम चाहते हैं भारत का भी एक नाम हो, भारत ही हो, जबकि हमारा आदिकाल से भारत चल रहा है, राजा भरत के नाम पे भारत बना हुआ है, तो आर्टिकल वन को बदलना पड़ेगा। आर्टिकल वन को बदलना है तो उसके लिए दो तिहाई बहुमत चाहिए, 404 सीट चाहिए।
आप, मैं आपके सारे दर्शकों से कहता हूँ, कभी भी आप एयरपोर्ट पे जाना, फ़्लाइट में बैठने से पहले फ़्लाइट को ध्यान से देखना, उस पर वीटी लिखा रहता है। और वीटी का मतलब होता है विक्टोरिया टेरिटरी। आप जरा सोचिए ना, पचहत्तर साल में बीत चुके हैं, आज में विक्टोरिया टेरिटरी बने हुए हैं। मैंने उसके खिलाफ पीआईएल फ़ाइल किया हुआ है। इस पर तो
मुझे लगता है इस देश में जितनी भी कमियाँ हैं उन सब पे अश्वनी जी ने एक एक पीआईएल फाइल की हुई है।
हाँ जो प्रियम्बल में बदलाव किया गया, मैंने उसके खिलाफ भी पीआईएल फ़ाइल किया। जो ये जहाज़ के ऊपर वीटी लिखा रहता है, मैंने उसमें पीआईएल फ़ाइल किया हुआ है। भैया, हम स्वतंत्र भारत हो चुके हैं।
कुल कितनी पीआईएल अब तक आपने दाखिल किया अश्वनी?
मेरी 200 हो चुकी है 200 हो चुकी है। तो अब आपको आर्टिकल वीटी हटाना है। चलो, हालाँकि वीटी हटाने के लिए संविधान में संशोधन नहीं करना पड़ना, लेकिन पचहत्तर साल पहले वीटी हटवाना आसान था।
हम्म।
तब बहुत कम जहाज़ थे 10-20 जहाज़ रहे होंगे, उनको पेंट वेंट करवाना आसान था। अब हजारों की संख्या में जहाज़ हो गई है, वीटी को बदलवाना भी मुश्किल है और वीटी को दोबारा सारे जहाज़ को पेंट करवाना भी मुश्किल हो गया, तो काम बढ़ गया ना।
हम्म।
आर्टिकल 14 कहता है equality before law, equal protection of law, यानी इक्वल प्रोटेक्शन का मतलब जो कानून की छतरी सबके लिए एक समान होगी। अब मैं आपको उदाहरण देता हूँ। अभी हम इस समय उत्तर प्रदेश में बैठे हुए, नोएडा में बैठे हुए हैं, ये उत्तर प्रदेश में आता है। उत्तर प्रदेश में कोई धर्मांतरण कराएगा तो उसको सजा होगी, अपराध है। क्यों? क्योंकि उत्तर प्रदेश सरकार ने धर्मांतरण के खिलाफ कठोर कानून बना दिया। लेकिन आप रोड क्रॉस करके यहाँ पे आपके मयूर विहार में चले जाइए, जो दिल्ली में पड़ता है, अब वहाँ धर्मांतरण कराएँगे तो अपराध नहीं होगा, क्योंकि सेंट्रल लेवल पे धर्मांतरण के खिलाफ कोई कानून नहीं है।
हम्म।
तो आर्टिकल 14 का तो वायलेशन हो रहा है। इसके लिए फिर आर्टिकल 14 में या तो बदलाव किया जाए, state self equal equal protection of law, और भारत में one nation one penal code बनाया जाए, तब तो धर्मा तब तो ये होगा कि भाई धर्मांतरण यूपी में भी अपराध होगा, दिल्ली में भी अपराध होगा, बम्बई में भी अपराध होगा, कलकत्ता में भी अपराध होगा। अभी क्या हुआ, सात राज्यों में धर्मांतरण अपराध है, बाकी को उनतीस राज्यों में धर्मांतरण अपराध नहीं है।
हम्म।
भारत में कुल 28 राज्य हैं और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं, टोटल हो गए 36। तो धर्मांतरण तो पूरे 36 के 36 राज्यों में अपराध होना चाहिए, लेकिन है कितने में? सात में। तो क्या करना पड़ेगा? One nation one penal code. तो उसके लिए कैसे होगा? आर्टिकल 14 में थोड़ा बदलाव करना पड़ेगा। ऐसे ही भारत में आपने देखा होगा ना, नेता सुबह शाम तक झूठ बोलते रहते हैं। सिंग, आपने कभी सोचा नहीं सिंगापुर के नेता क्यों नहीं झूठ बोलते, जापान के नेता क्यों नहीं झूठ बोलते, फिनलैंड के, नीदरलैंड के, न्यूजीलैंड के नेता क्यों नहीं इतना झूठ बोलते जितना भारत में सफेद झूठ बोलते, एकदम झूठ बोलते।
हम्म। भारत में अमूमन नेता झूठ बोलते हैं, ये आप मानते हैं?
अरे भाई आप ये देखो कि
<laughs> अब इसमें बहुत सारे नेता हो सकते हैं।
नहीं, मतलब कुछ झूठ तो कुछ झूठ तो साफ साफ दिखती है।
हाँ।
जैसे तिहाड़ जेल दिल्ली सरकार के अंडर में है, ठीक है, तिहाड़ जेल में दिल्ली के मुख्यमंत्री बंद हैं और दिल्ली के मुख्यमंत्री कह रहे हैं कि हमको जेल में मरवाया जा सकता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो दिल्ली की तिहाड़ जेल दिल्ली की सरकार के अंडर में है, यानी दिल्ली के मुख्यमंत्री के अंडर में है, और दिल्ली का मुख्यमंत्री उसी तिहाड़ में है, तो उनको कौन मरवा लेगा?
हम्म। हम्म।
कोई नहीं मरवा सकता। लेकिन फिर भी कह रहे हैं हमको मरवाया जा सकता है, और जब वीडियो चला जाएगा तो लोग सोच रहे हैं हाँ यार मरवा तो सकते हैं, लेकिन क्योंकि आम आदमी को थोड़ी इतना ध्यान में आ रहा है कि तिहाड़ जेल है किसके अंडर में, और क्यों झूठ बोलते हैं? क्योंकि भारत में झूठ बोलना पाप तो है, लेकिन झूठ बोलना अपराध नहीं है।
हम्म।
दुनिया के और देशों में झूठ बोलना पाप हो चाहे ना हो, लेकिन झूठ बोलना गंभीर अपराध है।
हम्म। हम्म।
हमारे संविधान निर्माताओं ने कभी सोचा नहीं था कि हम जो बोलने की आज़ादी दे रहे हैं, लोग इसको झूठ बोलने की आज़ादी मान लेंगे।
हम्म।
हमारे संविधान निर्माता कभी सोचा नहीं कि हम जो व्यापार करने का अधिकारी दे रहे हैं, अधिकार दे रहे हैं, उस व्यापार करने में लोग व्याभिचार का अड्डा खोलना शुरू कर देंगे। हमें दिया फ्रीडम ऑफ बिजनेस, हमने क्या शुरू कर दिया? बियर बार, हुक्का बार, डांस बार, सट्टा बार, पता नहीं कौन कौन सा बार, कसिनो बार, भगवान जी ने कितने बार खोलना शुरू कर दिए। ऐसे नहीं होना चाहिए। हमारे संविधान निर्माताओं ने आर्टिकल 19 में संगठन बनाने का अधिकार दिया, अब उसमें पीएफआई जैसा संगठन बनने लग गया। आज तक कभी भी कोई अलगाववादी संगठन पे लाइफ बैन नहीं होता है, पाँच पाँच साल का बैन होता है।
हम्म।
उसका कारण यह है क्योंकि आर्टिकल 19 उसको रोक रहा है। तो अगर हम चाहते हैं झूठ बोलना गंभीर अपराध हो, झूठी शिकायत गंभीर अपराध हो, झूठी गवाही गंभीर अपराध हो, झूठा भाषण गंभीर अपराध हो, झूठी प्रेस कॉन्फ्रेंस गंभीर अपराध हो, तो आर्टिकल 19 में बदलाव करना पड़ेगा। हम चाहते हैं पीएफआई जैसे संगठनों पर लाइफ बैन हो तो भी आर्टिकल 19 में बदलाव करना पड़ेगा।
अगर ये झूठ चाहे बीजेपी के नेता बोले या कांग्रेस के नेता बोले।
किसी किसी झूठ तो झूठ होती है ना जी, झूठ तो झूठ होती है, उसमें काहे ले किसी वो बीजेपी का हो, कांग्रेस का हो, आम आदमी पार्टी हो, डीएमके हो, टीएमसी हो, अब्दुल्ला, कोई सो, क्या फर्क पड़ा, झूठ तो झूठ है। ऐसा नहीं हो सकता हमारी झूठ झूठ है और आपकी झूठ सच है, ऐसा नहीं होता। झूठ तो झूठ ही होती है।
अब दिल्ली की बात चली है तो दूर तक तो जाएगी।
मैं एक मिनट बात आपको कंप्लीट करता हूँ।
हम्म जी।
तो ऐसे ही आपको आर्टिकल 19 में बदलाव करना पड़ेगा। हम चाहते हैं कि झूठ पकड़ने के लिए कुछ कानून बने, कुछ व्यवस्था बने। भाई आप जरा सोचो, हमने कितना डेवलपमेंट कर लिया, ब्रह्मोस बना लिया, अग्नि मिसाइल बना लिया साढ़े सात हज़ार किलोमीटर मार करने वाली, हमारे पास राफेल है, एआई का यूज़ हो रहा है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, इतना टेक्नोलॉजी में हम बड़े आगे चले गए, हमारे पास इतना हो गया।
हम्म।
दुनिया की सारी बड़ी आईटी कंपनियों के हेड हमारे भारत के लोग हैं, लेकिन भारत में झूठ पकड़ने के लिए नार्को पॉलीग्राफ लैब नहीं है और झूठ को गंभीर अपराध घोषित करने के लिए नार्को पॉलीग्राफ ब्रेन मैपिंग कानून भी नहीं है, ना हमारे पास लैब है।
हम्म।
अभी दिल्ली की जो एक महिला सांसद को पीटा गया घर में, उन्होंने निकल के यही बोला है कि मैं अपना नार्को पॉलीग्राफ ब्रेन मैपिंग कराना चाहती हूँ।
हम्म।
कानून होता तो हो गया होता। भाई उस दिन क्या हुआ दिल्ली के मुख्यमंत्री आवास में? आप स्वाति मालीवाल का नार्को टेस्ट कर लीजिए, पॉलीग्राफ टेस्ट कर लीजिए, ब्रेन मैपिंग कर लीजिए, विभव कुमार का नार्को पॉलीग्राफ ब्रेन मैपिंग कर लीजिए, इन दोनों का कर लीजिए, तीन दिन के अंदर सच्चाई पूरी सामने आ जाएगी।
हम्म। हम्म।
अब चूंकि वो कानून नहीं है तो ये मुकदमा कई साल चलता रहेगा, कई साल चलता रहेगा। दूसरा एग्जाम्पल देता हूं, दिल्ली के एलजी वीके सक्सेना, उन्होंने सन 2000 में एक मानहानि का मुकदमा दाखिल किया था मेधा पाकेट पाटेकर के खिलाफ। 24 साल के बाद उसका फैसला आया है आज।
चौबीस साल के बाद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट का फैसला आया है, अभी हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट बाकी है, यानी दस दस साल हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट में लगे तो चौवालीस साल हो जाएगा उनको। चौवालीस साल के बाद पता नहीं मेधा पाटेकर रहेंगे कि नहीं रहेंगे और वी के सक्सेना रहेंगे कि नहीं रहेंगे, भगवान जाने, क्योंकि दोनों की एज लगभग सत्तर साल हो चुकी है।
हम्म। हम्म।
तो आर्टिकल 19 इसलिए बदलाव ज़रूरी है, आर्टिकल 20 इसलिए बदलाव ज़रूरी है कि आपको नार्को पॉलीग्राफ ब्रेन मैपिंग कानून बनाना है। भारत में हमने शिक्षा अधिकार कानून तो बनाया, जैसे आपका पहले का सवाल था, लेकिन समान शिक्षा अधिकार नहीं लागू किया।
हम्म।
<clears throat> समान शिक्षा के लिए आर्टिकल 21 में एक बदलाव करना पड़ेगा। भारत में जस्टिस विद इन ईयर लागू करने के लिए आपको संविधान में संशोधन करने के लिए जोड़ना पड़ेगा, आर्टिकल 21 सी जोड़ना पड़ेगा। सबको समान चिकित्सा मिले उसके लिए आर्टिकल 21 बी जोड़ना पड़ेगा। भारत में धर्मांतरण रुके इसके लिए आर्टिकल 25 में एक शब्द है प्रोपोगेट, उसको निकालना पड़ेगा। दूसरा, धर्म क्या होता है, रिलीजन क्या होता है, इसको अच्छी तरीके डिफाइन करना पड़ेगा, तो उसको भी आपको आर्टिकल 25 में करना पड़ेगा। भारत में मठ मंदिर तो सरकार के कंट्रोल में है, मज़ार दरगाह मस्जिद सरकार के कंट्रोल में नहीं है। तो एक समान धर्मस्थल संहिता बने, यूनिफॉर्म एंडाउमेंट कोड बने, इसके लिए भी आपको चार सौ पार चाहिए होगा। भारत में जो अपीजमेंट होता है, संविधान निर्माताओं ने कभी सोचा ही नहीं था कि भारत में आने वाले टाइम में माइनॉरिटी कमीशन बनेगा और माइनॉरिटी फिर मिनिस्ट्री बन जाएगी।
हम्म।
कभी नहीं, उन्होंने कल्पना ही नहीं किया था।
हम्म।
उन्होंने केवल ये कहा था कि माइनॉरिटीज़ को भी अपने स्कूल खोलने का अधिकार रहेगा, लेकिन उस समय वो डिफाइन नहीं कर पाए कि माइनॉरिटी होगा कौन। आज की डेट में माइनॉरिटी कहीं डिफाइन नहीं है। एक परसेंट वाला माइनॉरिटी होगा कि दो परसेंट वाला माइनॉरिटी होगा कि पाँच परसेंट वाला माइनॉरिटी होगा। यूएन कहता है कि any group or community which is socially, economically, politically non dominant and inferior in population, जिसकी संख्या नगण्य हो उसको कहते हैं माइनॉरिटी। भारत में जो इसकी संख्या करोड़ों में माइनॉरिटी कैसे हो सकता है? तो आर्टिकल थर्टी को में एक बदलाव करना पड़ेगा, पहले माइनॉरिटी को डिफाइन करना पड़ेगा, माइनॉरिटी को आइडेंटिफाई करने की गाइडलाइन बनाना पड़ेगा, इसलिए तब जाके तुष्टिकरण रुकेगा, नहीं तो तुष्टिकरण चलता रहेगा।
अल्पसंख्यक।
भारत में फंडामेंटल ड्यूटी है, ठीक है, जैसे फंडामेंटल राइट जैसे फंडामेंटल ड्यूटी है। अब फंडामेंटल ड्यूटी आप मानो तो भी ठीक, ना मानो तो भी ठीक। मेरा ये मानना है कि फंडामेंटल ड्यूटी पनिशेबल होनी चाहिए, आपको मानना ही पड़ेगा।
हम्म।
अगर उसमें लिखा हुआ है आपको राष्ट्रगान मानना है, राष्ट्र की संस्कृति को मानना है, नारी की इज्जत करनी है, आपको जो है साइंटिफिक टेम्पर, वैज्ञानिक सोच विकसित करनी, तो आपको लिखना ही पड़ेगा। काला जादू अंधविश्वास नहीं चलेगा।
हम्म।
लेकिन हमने फंडामेंटल ड्यूटी तो डाल दिया, जैसे एडवाइजरी है, आप मानो तो भी ठीक, ना मानो तो भी ठीक, तो उसमें भी बदलाव करना पड़ेगा। ये जो जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव मिक्सिंग हो रखी है, मैं तो सुप्रीम कोर्ट में हूँ, मैं सुबह देखता हूँ तो कम से कम मुझे दस पंद्रह सांसद और दस पंद्रह विधायक सुप्रीम कोर्ट के कॉरिडोर में नजर आते हैं। भैया जब ये स्पष्ट है, संविधान कहता है न्यायपालिका, विधायिका, कार्यपालिका बिल्कुल अलग-अलग होंगे, इनमें कोई मिक्सिंग नहीं होगी, तो एक दूसरे के लोग खड़े कैसे हैं?
मेरा ये मानना है सांसद और विधायक को वकालत करने का अधिकार नहीं मिलना चाहिए। हाँ, भूतपूर्व है तो वकालत करे, लेकिन ऐसे नहीं हो सकता कि संसद चल रही हो और सांसद सुप्रीम कोर्ट में बहस कर रहा हो, ये बंद होना चाहिए। तो उसके लिए भी आपको कानून बनाना पड़ेगा।
हम्म।
ऐसे ही भारत में जजों की नियुक्ति के लिए all India level, all India level पे एग्जाम हो, जैसे जेई होता है, नीट का एग्जाम होता है मेडिकल के लिए, जेई होता है इंजीनियरिंग में एडमिशन के लिए, एनडीए का एग्जाम होता है, क्लैट का एग्जाम होता है।
हम्म, हम्म।
ऐसे बारहवीं के बाद ही कोई एक एग्जाम होना चाहिए, भाई चार पाँच साल का कोर्स करो, उसके बाद जिस जो पोस्टिंग हो सकी। ये, ये, गुल, ये गुलामी वाली प्रशासनिक प्रशासनिक व्यवस्था खत्म होनी चाहिए, गुलामी की न्यायिक व्यवस्था भी खत्म होनी चाहिए। जजों का नियुक्ति लिए ऑल इंडिया लेवल पे एग्जाम हो, वहाँ सेलेक्ट हो के लोग नीचे से आए। भाई भारत में जो आई ए एस बनता है, वो आई ए एस बनता है, फिर प्रमोट होते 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 चीफ सेक्रेटरी बन जाता है, फिर और प्रमोट होते होते कैबिनेट सेक्रेटरी बन जाता है। तो ऐसे ही ऑल इंडिया लेवल पे जजों का एग्जाम हो, वहाँ से लोग निकलें, वहीं से डिस्ट्रिक्ट जज से प्रमोट होते होते हाई कोर्ट, वहीं से प्रमोट होते सुप्रीम कोर्ट तक आए। क्या लिए कोलिजियम के जरिए अपॉइंटमेंट करना, तो ये बदलाव बहुत ज़रूरी है।
हम्म। अ, अश्वनी जी, मैंने सुना जब आप आम आदमी पार्टी में थे और संस्थापक जब उसकी सं-, अ, स्थापना हुई थी तो आप संयोजक भी थे, आपने एक बहुत अहम भूमिका निभाई थी आम आदमी पार्टी की स्थापना में। लेकिन कुछ समय ऐसा आया जब आपका ये कहना था कि संयोजक जो, अ, पूरे तरीके से है वो अरविंद केजरीवाल नहीं बल्कि कुमार विश्वास होने चाहिए। तो क्या आपको लगता है कि अगर उस वक्त ये फैसला ले लिया जाता, आपकी बात सुन ली जाती, तो आम आदमी पार्टी की आज इतनी फजीहत ना हो रही होती? या फिर क्योंकि इन सब का खामियाजा सिर्फ दिल्ली की जनता इस वक्त भुगत रही है और कोई नहीं। ज-, जिस राज्य का सीएम सीधा जेल में हो, जेल से बाहर आए और जेल से ही सरकार चलाए, यहाँ तक कि ना इस्तीफा दे और ये कहे कि कुर्सी का जो एक सत्ता का सुख होता है वो खुद ही भोगता रहे, तो इससे सबसे ज्यादा फर्क जो है वो जनता को ही पड़ता है। तो आपको लगता है कि अगर उस समय ये फैसला <clears throat> सही होता?
देखिए, अ, 2014 में सबसे पहले मैंने आम आदमी पार्टी छोड़ी थी। बाकी लोगों ने जो आम आदमी पार्टी छोड़ी, सब चुनाव लड़े, उसमें कुछ जीते, बाद में छोड़े, कुछ हारे तब छोड़े।
हम्म।
मैंने कोई चुनाव नहीं लड़ा, मैंने ऐसे ही छोड़ दिया था। सबसे पहले, सबसे पहला व्यक्ति था आम आदमी पार्टी छोड़ने वाला। आम आदमी पार्टी का मैं फाउंडर मेंबर था, आम आदमी पार्टी का मैं नेशनल काउंसिल का मेंबर था।
हम्म।
जब जो पहला चुनाव हुआ था 2013 में आम आदमी पार्टी का, तो जब चुनाव होता है, मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लागू होता है ना, तो हर पॉलिटिकल पार्टी एक अपना एथराइज सिग्नेचरी इलेक्शन कमीशन को देती है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन से डे टू डे आपको ना इंटरेक्शन करना होता है, तो एक अथराइज सिग्नेचरी होता है। उस वाले चुनाव में मैं अथराइज सिग्नेचरी था। मिस्टर नलिन कोहली बीजेपी के अथराइज सिग्नेचरी थे, मिस्टर के सी वेणुगोपाल कांग्रेस के अथराइज सिग्नेचरी थे 2013 में जो विधानसभा चुनाव हुआ था, और मैं आम आदमी पार्टी का था। मैंने पूरी जी जान लगाई, पूरा मेहनत किया, अन्ना आंदोलन से लेके उसके पहले आरटीआई मूवमेंट से लेके उसके बाद फिर पार्टी बनी वहाँ तक।
हम्म।
छोड़ा क्यों? क्योंकि जो जो हम कह रहे थे वो हम कह कुछ और रहे थे, कर कुछ और रहे थे। हमने कहा हम जाति का जहर नहीं घोलेंगे, जाति का जहर घोलना शुरू कर दिया।
हम्म।
मेरे छोड़ने का कारण ये था। भाषावाद नहीं फैलाएँगे, भाषावाद शुरू कर दिया केजरीवाल ने। क्षेत्रवाद नहीं फैलाएँगे, क्षेत्र का जहर घोलना शुरू कर दिया। अगड़े पिछड़े की पॉलिटिक्स नहीं करेंगे, अगड़े पिछड़े की पॉलिटिक्स शुरू हो गई। रिलीजन वाली पॉलिटिक्स नहीं करेंगे, रिलीजन वाली पॉलिटिक्स शुरू हो गई। कभी इनसे फतवा, कभी उनसे फतवा, कभी ये करना, कभी वो करना। करप्शन नहीं करेंगे, करप्शन शुरू हो चुका था उस समय 2014 की बात में। हवालाबाजी नहीं करेंगे, सारा व्हाइट में काम होगा, वो शुरू हो चुका था। माओवादियों नक्सलियों के साथ उठना बैठना शुरू हो गया था, उनका सहयोग लेना शुरू हो गया था। अलगाववादियों के साथ प्रेम से मिलना जुलना शुरू हो गया था। ये जो समस्याएँ थी इन्हीं को लेकर मैंने छोड़ा था। और उस समय जब मैंने छोड़ा, मैं सबसे पहले छोड़ा तो मेरी बात को कोई नहीं मानता था। अब आज दस साल के बाद मैंने 2014 में जो बातें कही थी 2024 में लोग कहते हैं हाँ आपने जो बातें उस समय कही सब सही कही थी।
हम्म।
जहाँ तक केजरीवाल की बात है, आप जरा सोचिए, लालू यादव को राबड़ी पे भरोसा था, उनको अपने विधायकों पर भरोसा नहीं था, लेकिन अपनी पत्नी भरोसा था, इसलिए राबड़ी को मुख्यमंत्री बना के चले गए।
हम्म।
अभी इसके पहले सोरेन, उन्होंने भी अपनी पार्टी के एक विधायक को मुख्यमंत्री दे दिया। केजरीवाल जी को अपनी पत्नी पे भरोसा नहीं है। दुख तो ये है, दुर्भाग्य ये है दिल्ली का कि केजरीवाल को चलो अपने सहयोगियों पे भरोसा नहीं था, कुमार विश्वास पे भरोसा नहीं था, आशुतोष पे भरोसा नहीं था, योगेंद्र यादव पे भरोसा नहीं था, अश्विनी उपाध्याय पे भरोसा नहीं था, शाजिया इल्मी पे भरोसा नहीं था, पूरी लिस्ट है, कपिल मिश्रा पे भरोसा नहीं था, बिन्नी पे भरोसा नहीं था, प्रशांत भूषण पे भरोसा नहीं था, कैप्टन गोपीनाथ पे भरोसा नहीं था, किरण बेदी पे भरोसा नहीं था, सुनीता गोदारा पे भरोसा नहीं था, ऐसी पूरी लिस्ट है।
हम्म हम्म।
अरे अपनी पत्नी पे भरोसा कर लो। पत्नी थोड़ी <laughs> पत्नी थोड़ी ऐसा है कि एक बार मुख्यमंत्री बन जाएगी तो चिपक जाएगी, आपको दोबारा बनने नहीं देगी। उनको अपनी पत्नी भरोसा नहीं, इससे बड़ा और मतलब क्या हो सकता है। हाँ, 2014 में जो आपने कहा, उस समय मैंने कहा था, और ये पार्टी की नीति थी कि एक व्यक्ति एक पद रहेगा।
हम्म।
जब मुख्यमंत्री केजरीवाल हो गए तो मैंने कहा यार ये तो अपने संविधान में लिखा हुआ है, एक व्यक्ति एक पद होगा, आप मुख्यमंत्री बन गए हो, आप पद छोड़ दो। मेरी नज़रों में कुमार विश्वास उस समय सबसे ज़्यादा योग्य थे, इसलिए मैंने कहा कुमार विश्वास को इसका बना देना चाहिए, अपना राष्ट्रीय संयोजक बना देना चाहिए। और मैं आज भी कह रहा हूं, उस समय अगर केजरीवाल ने ये काम किया होता, एक व्यक्ति एक पद के सिद्धांत को ईमानदारी से फॉलो किया होता, आम आदमी पार्टी बहुत आगे चली गई होती।
हम्म।
उन्होंने सारे नियम खुद तोड़े, और सारे अपने सहयोगियों को मजबूर किया छोड़ के भागने के लिए। कुमार विश्वास अभी छोड़ के, अभी तो उन्होंने रिजाइन नहीं किया है, जस्ट वो घर बैठ गए हैं, लेकिन बाकी हम जैसे लोगों ने तो छोड़ दिया।
हम्म।
और मेरा आज भी मानना है कि केजरीवाल जितनी बातें लिखी थी उस समय, अगर उसको फॉलो करते तो आज ये दुर्दशा नहीं होती है।
हम्म।
जो इनकी दुर्दशा हो रही है भ्रष्टाचार के मामले में, सत्येंद्र जैन एक साल हो गया, सिसोदिया को एक साल हो गया, केजरीवाल वापस जा रहे हैं, मतलब काला धन हवाला सारा वो खेल शुरू कर दिया। जिसको गाली देते थे, कहते थे ये चोर है चोर है, उसके साथ गलबहिया कर रहे हैं सत्ता के लिए। जिस कांग्रेस को इतना कोसते रहे उसके साथ उसके गठबंधन करने के लिए पागल हो ही जा रहे हैं कि जल्दी गठबंधन हो जाए हो जाए हो जाए।
गठबंधन। हम्म।
ऐसी से लालू से गले मिल रहे हैं, चौटाला से गले मिल रहे हैं, इधर जो है राहुल गांधी से गले मिल रहे हैं, स्टालिन से, सबसे गले मिल रहे हैं। तो जितनी परिवारवादी पार्टियां थी, जातिवादी पार्टी थी, भाषा का जहर घोलने वाली पार्टियां थी, क्षेत्र का जहर घोलने वाली पार्टियां थी, जो नक्सलियों की समर्थक थी, जो माओवादियों की समर्थक थी, जिहादियों की समर्थक, सबसे तो इन्होंने गठजोड़, इनको इनको मुझे लगता है अभी तो शायद ओवैसी जी ने उनको ऑफर नहीं दिया, नहीं तो जिस दिन ओवैसी ऑफर दे देंगे ओवैसी के साथ गठ कर लेंगे। जिस दिन उनको पीएफआई दे देगा कि भैया एक आध सीट पीएफआई जिता सकता है, ये पीएफआई के साथ गठबंधन करने में कोई रुकेंगे नहीं, सोचेंगे नहीं।
अच्छा, अश्वनी उपाध्याय जी एक बारे में बड़ा बात करते हैं, वो है भ्रष्टाचार, दलाली। जैसे एक ही बंदा अपने डॉक्यूमेंट कई कई बनवा ले रहा है, जो निचले लेवल पे भ्रष्टाचार दलाली हो रही है उससे आम जनता बड़ी परेशान है। और मैंने कई बार आपको सुना है, आपने यही कहा है कि सबसे पहले उसको रोकना बहुत ज़रूरी है। अब अभी देश में बीजेपी की सत्ता है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं, और उसके बाद हम देखते हैं कि कई जगहों पर जब प्रधानमंत्री इस तरीके की बातें करते हैं कि देखिए भ्रष्टाचार रहित हमारी पार्टी है और हमने आम जनता को बहुत सुख दिया है, अब भ्रष्टाचार जो पहले था सत्तर सालों में था वो अब नहीं है। लेकिन जब हम निचले स्तर पर देखेंगे, ज़मीनी स्तर पर देखेंगे, तो इस तरीके का भ्रष्टाचार काफ़ी ज़्यादा है कि जो घुसपैठिए, जैसे कि आपने कहा दो दो आधार कार्ड होना, कई तरह के डॉक्यूमेंट फर्जी तरीके से बनवा लेना, इसको रोकना, क्या इस पर ध्यान देना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए ज़रूरी नहीं?
मैं कई बार कह चुका हूँ, प्रॉपर्टी आधार से लिंक कर दिया जाए तो बहुत हद तक भ्रष्टाचार कम हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
कैश लेन देन की लिमिट तय कर दी जाए कि भैया पाँच हज़ार रुपये जिस सामान की एम आर पी पाँच हज़ार रुपये है उतना तक तो आप खरीद सकते हो कैश में, उसके ऊपर अगर उसकी एम आर पी है तो आप नहीं खरीद सकते हो, उससे भ्रष्टाचार खत्म हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
आधार मैंडेटरी कर दिया जाए पचास हज़ार के ऊपर के ट्रांजैक्शन पे, उससे भ्रष्टाचार कम होगा। और इन तीनों विषयों पर मेरी तीन पी I L है।
हम्म, सभी पे पीआईएल है। आपने इसी के साथ साथ मुफ्त रेवड़ियां जो बांटी जाती है उस पे भी आपकी पीआईएल है।
इससे मेरी मेरी हाँ मेरी मुफ्त रेवड़ी पे पी I L है।
हाँ।
देखिए मुफ्त रेवड़ी कैसे कैसे दुष्परिणाम देती है।
हाँ, मैं उसी के बारे में आपसे बात करना चाह रही थी कि चाहे ये कल्चर आम आदमी पार्टी ने शुरू किया हो या बीजेपी ने भी शुरू किया हो, किसी ने भी किया हो, क्या आपको नहीं लगता कि कोई भी पार्टी अगर मुफ्त की रेवड़ियां दे रही है तो ये गलत है? हालांकि जनता का ये कहना होता है कि देखिए हमें मुफ्त में चीज़ें मिल रही है, अगर हमें फ्री में चीज़ें मिल रही हैं हमारे लिए अच्छा है, हमें बिजली फ्री मिल रही है तो ये हमारे लिए अच्छा है। आप ज़मीनी तौर पर लोगों से बात करेंगे, दिल्ली के लोगों से मैंने कई बार बात की तो उनका तो यही कहना होता है कि देखिए हमें तो फ्री में अगर बिजली मिलेगी, हमें पैसे नहीं देने पड़ेंगे, ये तो ये हमारे लिए अच्छा है।
देखिए, मैं दोनों उत्तर देता हूँ।
जी।
मेरा व्यक्तिगत ये मानना है कि भ्रष्टाचार के खिलाफ कठोर कानून ज़रूरी है, भ्रष्टाचार को देशद्रोह घोषित करना ज़रूरी है और जब भ्रष्टाचारियों की 100 परसेंट प्रॉपर्टी जब्त करने, भ्रष्टाचारियों की नागरिकता खत्म करने, सिटीजनशिप खत्म करने और आजीवन कारावास फांसी देने के लिए कानून बनाना ज़रूरी है।
हम्म।
हमें पूरा विश्वास है आने वाले टाइम में माननीय प्रधानमंत्री जी, जिनके ना आगे पीछे कोई है, उनके लिए सब कुछ देश है, वो इस पर ज़रूर बनाएंगे। दुनिया के कई देशों में भ्रष्टाचार के खिलाफ बहुत कठोर कानून है, फांसी तक दी जाती है। चीन में भी है, जापान में भी है, सिंगापुर में भी है। हमारा कानून घटिया है, सड़ा हुआ है। मुझे पूरा विश्वास है माननीय प्रधानमंत्री जी भ्रष्टाचार के खिलाफ कठोर कानून बनाएंगे, प्रॉपर्टी को आधार से लिंक करने करेंगे, कैश लेन देन को लिमिट करने के लिए भी कानून बनाएंगे, प्रॉपर्टी को आधार से लिंक करने के लिए भी कानून बनाएंगे।
हम्म।
आने वाले टाइम में होगा, ऐसा ज़रूर होगा। जहाँ तक आपने फ्रीबीज की बात किया, मैंने पी I L already उस पर सुप्रीम कोर्ट में चल रही है।
हम्म।
इस समय भारत के ऊपर 225 लाख करोड़ का कर्जा है, 225 लाख करोड़। भारत की जनसंख्या है लगभग डेढ़ सौ करोड़, 150 करोड़, 145 से 150 करोड़ के बीच। प्रत्येक भारतीय के ऊपर डेढ़ लाख का कर्जा है। डेढ़ लाख का कर्जा मेरे पे भी, डेढ़ लाख का कर्जा आप पे भी है, डेढ़ लाख का कर्जा मेरे बेटे पे भी है, मेरे क्लर्क पे भी है, मेरे सब पे है डेढ़ डेढ़ लाख का कर्जा।
हम्म, हम्म, हम्म।
और ये जो फ्रीबीज है ना, इसका मैं आपको एक दुष्परिणाम का एग्जाम्पल बताता हूँ।
हम्म।
पंजाब में फ्री बिजली शुरू हुई, नतीजा क्या हुआ? पानी खोल दिया खेतों में और भाई बिजली का बिल नहीं आएगा तो पंपिंग सेट चलता जा रहा है, चलता जा रहा है, चलता जा रहा है और पंजाब का ग्राउंड लेवल खत्म हो गया।
हम्म।
इस मुफ्त बिजली का परिणाम यह है कि भारत के कई राज्यों में जहां जहां मुफ्त बिजली की स्कीम लॉन्च की गई है 20-25 साल पहले, आप वहां जाकर उठा के देख लीजिए, वहां का ग्राउंड लेवल खत्म हो चुका है।
हम्म।
हरियाणा की भी यही स्थिति है, पंजाब की भी स्थिति है, यूपी का भी ग्राउंड वाटर लेवल जो डाउन जा रहा है, एक बड़ी बड़ी बहुत बड़ा कारण उसका जनसंख्या भी है, जनसंख्या विस्फोट भी हो रहा है, लेकिन एक बहुत बड़ा कारण उसकी फ्री की बिजली है। देखिए, कुछ भी फ्री में नहीं होता। ये जो बिजली बनती है ना, ये भी फ्री में नहीं बनती। इसमें और इसका इन्वायरमेंट भी बहुत बड़ा इफेक्ट होता है। जितनी ज़्यादा बल्ब जलेगा, जितना ज़्यादा पंखा चलेगा, जितना ज़्यादा एसी चलेगा, जितना ज़्यादा कूलर चलेगा, उसमें कार्बन उत्सर्जन भी ज़्यादा होता है, कार्बन का प्रोडक्शन भी ज़्यादा होता है।
हम्म।
अल्टीमेटली वो इन्वायरमेंट को इम्पैक्ट करता है।
हम्म।
तो मेरा ये मानना फ्री की स्कीम नहीं होनी चाहिए। लोगों को आप इतना उनको योग्य बना दो कि उनको कुछ भी मुफ्त में न लेना पड़े।
हम्म।
आप उनको ऐसा खड़ा कर दो, उनके लिए ऐसी ऐसा मॉडल डेवलप कर दो कि वो स्वतः अपने आप में जो है इंडिपेंडेंट हो जाए। फ्री के मैं खिलाफ हूँ। और फ्री जीवन जीने के लिए तो समझ में आता है भाई ठीक है राशन, उससे आदमी जिएगा, भूखा नहीं मरेगा।
हम्म।
लेकिन फ्री का मंगलसूत्र, फ्री का मोबाइल फ़ोन, फ्री का लैपटॉप, फ्री की टैब, और भगवान जाने क्या क्या, फ्री की कलर टीवी, तमिलनाडु में तो एक बार फ्री के कलर टीवी बांट रहे थे।
हम्म।
ऐसे चीज़ें जहां हमारे पास इतना बड़ा कर्जा हो कि हम सवा दो सौ, दो सौ पच्चीस लाख करोड़ के कर्जे में डूबे हुए हैं, ऐसे में भारत में अगर कुछ पैदा हो रहा है, हम्म, उसको आप अगर बांट दे रहे हैं गरीबी में, बात समझ में आती है। लेकिन उधार ले लेके बांटना, अल्टीमेटली जब ये बिजली पैदा होती है, कैसे पैदा होती है?
हम्म।
टरबाइन चला के। टरबाइन का तेल कहाँ से आता है? अरब से। तो अरब से हम तेल खरीद के यहाँ बिजली पैदा कर रहे हैं, उस बिजली को अगर आप फ्री में बांट रहे हो, अगर उसका मिसयूज होगा तो दिक्कत तो आएगी आएगी।
हाँ। हम्म। जैसे अभी मध्य प्रदेश की हम बात कर ले, लाडली बहना जो योजना शिवराज सिंह चौहान की थी, ये कहा जा रहा है कि अभी मध्य प्रदेश पर बहुत ज़्यादा कर्जा हो गया है और वो मोहन यादव के लिए भी अब चिंता का विषय है क्योंकि शिवराज सिंह चौहान का कार्यकाल तो खत्म, अब मोहन यादव किस तरीके से उस कर्जे को उतारेंगे या फिर मध्य प्रदेश पे लगातार वो कर्जा तो बढ़ता चला गया जो फ्री की योजनाएं दी गई, तो कहीं ना कहीं ये बीजेपी शासित राज्य हो या फिर केजरीवाल के राज्य में हो, किसी भी राज्य में हो, हानिकारक तो है फ्री की रेवड़ियां।
फ्री की रेवड़ी सभी राज्यों के लिए हानिकारक है। जब मैंने पीआईएल फाइल किया था तो उस समय भारत के ऊपर 150 लाख करोड़ का कर्जा था।
हम्म।
ये सोचिए, कर्जा बढ़ते बढ़ते 225 लाख करोड़ हो चुका है।
हम्म।
जब मैंने पीआईएल फाइल किया था उस समय भी मध्य प्रदेश के ऊपर शायद 4 लाख करोड़ का कर्जा था, केरल पे 3 लाख करोड़ का कर्जा था, पंजाब पे 3 लाख करोड़ का कर्जा था, यूपी पे 6 लाख करोड़ का कर्जा था, या साढ़े छः लाख, जहाँ तक मेरे को मोटा मोटा ऐसे आइडिया है। दिल्ली पे पचास हज़ार करोड़, पचपन हज़ार करोड़ का कर्जा।
हम्म।
अब दिल्ली के ऊपर अगर पचास पचपन हज़ार करोड़ का कर्जा है और दिल्ली का मुख्यमंत्री फ्री में कुछ बांट रहा है तो कर्जा तो बढ़ेगा ना, कर्जा घटेगा थोड़ी।
हम्म। हम्म।
हमारे पूर्वज कहते थे जितनी चादर हो उतना पैर, पैर फैलाओ।
उतने पैर पसारो।
तो जब तुम्हारे पास पैसा नहीं है, बजट नहीं है, और दूसरा हमारे पूर्वज ये भी कहते थे कभी उधार लेके घी नहीं पीना चाहिए।
हम्म।
यहाँ तो लोग उधार लेके घी पी रहे हैं, ये ये ठीक नहीं है।
हम्म।
भारत बर्बाद हो जाए अगर हमने इस मुफ्तखोरी को नहीं रोका तो।
हम्म। एक मेरा आखिरी सवाल आपसे ये रहेगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों में ये भ्रम फैला हुआ है, खासकर जो मुस्लिम है इस देश के, कि जो मुसलमान हैं उनको बहुत ज़्यादा खतरा है यूसीसी से। इतना ज़्यादा खतरा है क्योंकि विपक्ष तो ये भ्रम फैला ही रहा है, लेकिन जो आप आमतौर पर ऐसा, जैसा कि आपने पहले कहा कि शिक्षा की जो लोगों में कमी होती है, तो कई बार ऐसा होता है जिन लोगों में शिक्षा का अभाव है उन्हें यही लगता है कि देखिए यूसीसी जो है वो मुसलमानों के लिए खतरा है। इसका एक कारण ये भी है कि जिन लोगों को ज़्यादा जान-, जानकारी नहीं है या फिर जो अच्छे तरीके से इस पूरे कानून को नहीं समझ पाए हैं, इस वजह से इस तरीके का भ्रम फैलाया जा रहा है।
देखिए, आज आपके News Express पे मेरा पहला इंटरव्यू हो रहा है और आज आपने वो सवाल पूछा जिसका उत्तर जाना ज़रूरी है, इसलिए मैं सबसे पहले दर्शकों से रिक्वेस्ट करूंगा इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करिएगा।
हम्म।
यूसीसी की ज़रूरत किसको है आप इसको समझिए। हिंदू को यूसीसी नहीं चाहिए, जैन को नहीं चाहिए, बौद्ध को, सिख को नहीं चाहिए। क्यों? क्योंकि हिंदू मैरिज एक्ट संविधान लागू होने के बाद बना है।
हम्म।
1950 में संविधान बन गया, 1955 में हिंदू मैरिज एक्ट बना। चूँकि संविधान कहता है भेदभाव नहीं करना है पति पति पत्नी के बीच में, माता पिता के बीच में या बेटी बेटे के बीच में, इसलिए जब हिंदू मैरिज एक्ट बना तो वो भेदभाव करने वाला नहीं बना। लेकिन चाहिए क्यों?
हम्म।
क्रिश्चियन मैरिज एक्ट उन्नीस सौ अठारह सौ बहत्तर में बना था, उस समय संविधान नहीं था, इसलिए वो महिला पुरुष में भेदभाव करता है। पारसी मैरिज एक्ट 1936 में बना, उस समय संविधान नहीं था, अंग्रेजों ने ऐसे मन, जो मन किया उनको बना दिया, तो वो भी महिला पुरुष में भेदभाव करता है।
हम्म।
शरीयत एक्ट उन्नीस सौ सैंतीस में बना, संविधान था नहीं, अंग्रेजों ने बैठे बैठे डिबेट करा दिया।
हम्म।
वास्तव में यूसीसी की जरूरत, सबसे ज्यादा जरूरत है वो है हमारी मुस्लिम बेटियों को। दवा किसको चाहिए होता है? स्वस्थ आदमी को थोड़ी, दवा उसको चाहिए जिसके घर में बीमारी ज्यादा हो।
बीमार।
वास्तव में जो सबसे ज्यादा सफर कर रहा है शरीयत एक्ट के कारण, वो हमारी मुस्लिम बेटियां कर रही हैं। यूसीसी किसी के विरोध में नहीं है, यूसीसी किसी का कुछ लेने वाला नहीं है, हाँ मुस्लिम बेटियों को कुछ देने वाला है।
हम्म।
जैसे हिंदू मुस्लिम, हिंदू जैन बौद्ध सिख में शादी की जो मिनिमम एज है, लड़की की 18 है, लड़के की 21 है। लड़की की 18 है, इसका मतलब बारहवीं कर लेगी, लड़के के 21 है, इसका मतलब वो बीए कर लेगा, बीएससी कर लेगा, बीकॉम कर लेगा। हालांकि हमने इसको भी चैलेंज किया हुआ है, मेरी इस पर पीआईएल है सुपर।
पीआई
हाँ, मैंने कहा लड़के लड़की की शादी की उम्र बराबर होनी चाहिए, 19 हो, 20 हो, 21 हो, जो भी हो, 18 हो, लेकिन ये भेदभाव नहीं होना चाहिए कि नहीं लड़की की ज़्यादा हो लड़के की उम्र, ये बंद होना चाहिए।
हम्म।
उसके बाद जब कोर्ट ने सरकार को नोटिस जारी किया, सरकार ने जया जेटली कमेटी बनाई, जया जेटली कमेटी ने एग्जामिन किया, उन्होंने बोला हाँ हमारी पीआईएल में जो हम कह रहे हैं बिल्कुल ठीक है। उसके बाद बिल आया था, लोकसभा से पास हो गया था, राज्यसभा में रह गया था। आने वाले टाइम में जब यूसीसी आएगा तो उसके अलग से कानून की जरूरत ही नहीं होती, यूसीसी में इंक्लूड हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
अब देखिए क्या होगा, यूसीसी आएगा तो लड़के लड़की की शादी की उम्र बराबर हो जाएगी, तो जैन बौद्ध सिख हिंदू कोई फ़ायदा नहीं, सबसे ज़्यादा फ़ायदा मुस्लिम बेटियों को।
हम्म।
क्यों? क्योंकि उनकी शादी की उम्र नौ साल चल रही है। तो जब मुस्लिम बेटियों की शादी की उम्र भी 18 साल या 21 साल हो जाएगी तो वो बेटियां भी पढ़ेंगी, उनका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, उनका मेंटल डेवलपमेंट होगा, कुछ हो सकता है फाइनेंशियली उसमें इंडिपेंडेंट हो जाए, कुछ नौकरी भी करने लग जाएंगी। जब वो स्वस्थ रहेंगी और वो पढ़ लिख लेंगी तो उनका कोई शोषण नहीं कर पाएगा, उनको कोई टॉर्चर नहीं कर पाएगा, उनको कोई ज़बरदस्ती परेशान नहीं कर पाएगा। तो फ़ायदा हुआ यूसीसी।
हम्म।
यूसीसी आएगा तो ग्राउंड्स ऑफ डिवोर्स और प्रोसीजर ऑफ डिवोर्स कॉमन हो जाएगा।
हम्म।
इसका मतलब कोर्ट के बाहर जितने तरीके के डिवोर्स होते हैं सब बंद हो जाएंगे।
बंद हो जाएंगे।
अभी तीन तलाक तो बंद हुआ, लेकिन तलाक हसन, तलाक हसन, तलाक बाइन, तलाक किनाया चल रहा।
हम्म।
तो ग्राउंड्स ऑफ डिवोर्स सबके लिए एक जैसा हो जाएगा, प्रोसीजर ऑफ डिवोर्स सबके लिए एक जैसा होगा, सबका डिवोर्स कोर्ट के जरिए होगा। तो फायदा किसको हुआ?
हम्म।
मुस्लिम बेटियों को। यूसीसी आएगा, गुजारा भत्ता का अधिकार सबको मिल जाएगा। तो हिंदू जैन बौद्ध सिख में तो पहले ही है, जो गुजारा भत्ता नहीं मिलता है वो मुस्लिम बेटियों को मिलता है।
हम्म।
और मैं एक एग्जाम्पल बताता हूँ। आपके यहीं नोएडा में एक जर्नलिस्ट है, नाम है बेनज़ीर हिना, रिपब्लिक चैनल में काम करती है।
हम्म। हम्म।
उसके हस्बैंड दिल्ली हाईकोर्ट में वकालत करते हैं।
हम्म।
उसको चिट्ठी लिख के तलाक हसन दे दिया। एक बार चिट्ठी भेजा, मैं तुम्हें तलाक हसन देता हूँ, दूसरी चिट्ठी भेजा, तुम्हें तलाक हसन देता हूँ, तीसरी चिट्ठी ईमेल कर दिया, हम तुम्हें तलाक हसन देते हैं, उसका तलाक हसन हो गया। पंद्रह हज़ार रुपये पेटीएम किया, बोले तुम्हारा एक खर्चा, दो हज़ार रुपये पेटीएम कर दिया, उसका आठ महीने का बेटा था, बोले इसका दूध का खर्चा, सत्रह हज़ार रुपये में तलाक तलाक हो गया।
हम्म।
यूसीसी होता ये नहीं हो पाता। पहली बात, ऐसे एक तरफा तलाक नहीं हो पाता। दूसरा, अगर तलाक होता भी तो फिर एक बीच का रास्ता निकलता, उसको भी कुछ रहने के लिए, जीने खाने के लिए पैसा मिलता। अब चलिए, वो तो यहाँ पे काम कर रही थी नोएडा में, वो तो जी लेगी।
हम्म।
गाँव में, देहात में अगर ये जब ऐसा होता है, माँ बाप गरीब हैं, पहले उनके ऊपर चार बच्चों का बर्डन है, अब बेटी और आ गई जिसकी शादी में उन्होंने उधार उधार लेके शादी किया, वो फिर पलट दहेज भी दिया और फिर वो घर में आ गई, तो क्या होता है?
दहेज भी दिया।
तो यूसीसी आएगा तो ये बंद हो जाएगा। यूसीसी आएगा, विरासत का अधिकार एक समान हो जाएगा, वसीयत का एक समान अधिकार हो जाएगा, बच्चे के भरण पोषण का अधिकार एक समान हो जाएगा, बच्चा गोद लेने का अधिकार एक समान हो जाएगा, माता पिता के अधिकारों में अंतर खत्म हो जाएगा, पति पत्नी को एक समान अधिकार हो जाएगा, बेटे और भाई और बहन को एक समान अधिकार हो जाएगा, एक पति एक पत्नी का नियम सब पे लागू हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
तो मुझे ऐसे लग रहा है कि यूसीसी का सबसे ज़्यादा जो ज़रूरत है वो मुस्लिम्स को है। यूसीसी का जो सबसे ज़्यादा फ़ायदा होगा वो मुस्लिम बेटियों को होगा, लेकिन दुर्भाग्यवश अपने आप को मुस्लिमों का रहनुमा करने वाले ही पॉलिटिशियन इसका विरोध कर रहे हैं। और चलो ओवैसी जैसे लोग विरोध करें करें, कांग्रेस के लोग विरोध करते हैं जिनके यहाँ बड़े बड़े दिग्गज वकील हैं जिनको पता है यूसीसी से किसको फ़ायदा होना।
हम्म।
इसके बाद भी राहुल गांधी यूसीसी के पक्ष में नहीं बोलते, केजरीवाल पढ़े लिखे आदमी है फिर भी यूसीसी के पक्ष में नहीं बोलते। मतलब सेकुलरिज्म की बात करेंगे, मुसलमानों के भले की बात करेंगे, लेकिन मुसलमानों का जो सबसे ज़्यादा भला होगा वो समान शिक्षा और समान नागरिक संहिता से होगा।
हम्म।
मुसलमानों का जो सबसे ज़्यादा नुकसान हो रहा है वो मदरसे से हो रहा है और शरीयत कानून से हो रहा है।
हाँ।
ये मदरसा खत्म हो के समान शिक्षा लागू हो जाए, सारे बच्चे एक किताब पढ़ें, मुसलमानों को भला हो जाएगा। सबके लिए समान कानून हो जाए, मुसलमानों को भला। तो मुसलमानों को मेन स्ट्रीम में, मुस्लिम्स का मतलब भारत की सेकेंड लार्जेस्ट मेजॉरिटी, पच्चीस करोड़ की संख्या है। ऑस्ट्रेलिया की जनसंख्या दो करोड़ है और भारत में पच्चीस करोड़ मुस्लिम रहते हैं, यानी ऑस्ट्रेलिया की जनसंख्या के दस गुना से ज़्यादा भारत में मुस्लिम्स रहते हैं।
सिर्फ मुसलमान।
कनाडा की जनसंख्या चार करोड़ है, भारत में पच्चीस करोड़ मुस्लिम रहते हैं, तो चार छः चौबीस यानी छः कनाडा के बराबर भारत में मुस्लिम रहते हैं। तो मुस्लिम्स को मेन स्ट्रीम में लाने के लिए यूनिफॉर्म एजुकेशन और यूनिफॉर्म सिविल कोड दोनों जरूरी है।
हम्म, ठीक है। आ, आजकल ऐसे बहुत सारे मामले अश्विनी जी देखे जा रहे हैं कि पहले प्यार होता है, फिर शादी होती है, फिर तलाक हो जाता है, और तलाक के बाद जो है एक मोटी रकम वसूली जाती है आ, लड़की की तरफ से उनके पति से। ऐसे हमने कई मामले देखे हैं, ऋतिक सु-, सुजैन हो या फिर अभी हाल ही की अगर हम बात कर ले तो क्रिकेटर है जो हार्दिक पांड्या, अब उनके तलाक की जो खबरें आ रही है उसमें ये कहा जा रहा है कि नताशा ने भी बहुत, अ, मोटी रकम जो है वो रखी गई है। इस बारे में आप क्या कहना चाहते हैं?
मेरा ये मानना है कि आ, कानून चूँकि इस दिशा में क्लियर नहीं है, कोई पर्टिकुलरली टर्म्स कंडीशन सेट नहीं है, कानून पुराना चल रहा है इसलिए चल रहा है।
हम्म। हम्म।
वैसे भी जो बड़े लोग हैं जिसके पास सौ करोड़ रुपए है, अगर एक दो करोड़ रुपए दे देता है तो कोई दिक्कत तो नहीं होनी चाहिए।
नहीं, ये कहा जा रहा है सत्तर प्रतिशत जो है अभी संपत्ति हार्दिक पांड्या के पास, वो दी जाएगी नताशा को।
उसका एक बड़ा कारण यही है क्योंकि हमारे पास क्लियर कट कानून नहीं है।
हम्म।
मेरा यह मानना है कि आपने बहुत अच्छा सवाल किया, यूसीसी में इसका प्रावधान होना चाहिए। हालांकि उत्तराखंड में लिव इन रिलेशन को भी रजिस्टर करने के लिए बोला है, वो रहेगा उसमें, लेकिन ये गुजारा भत्ता क्या होगा इसका कोई फार्मूला तय नहीं है।
हाँ। हम्म।
मतलब आप दिल्ली में सारी कुछ सब सेम कंडीशन हो वाइफ हस्बैंड की, अगर आप गाजियाबाद के कोर्ट में मुकदमा करोगे तो अलग गुजारा भत्ता मिलेगा, नोएडा की कोर्ट में अलग गुजारा भत्ता मिलेगा, दिल्ली की कोर्ट में अलग गुजारा भत्ता मिलेगा, गुड़गांव में अलग गुजारा भत्ता मिलेगा।
हम्म।
क्योंकि हमने गुजारा भत्ता कितना मिलेगा, क्या उसकी टर्म्स कंडीशन होगी, ये क्लियरली डिफाइन नहीं है। और इसी का नतीजा है कि एक जज कहीं और फैसला देता है, दूसरा जज कुछ और फैसला देता है, तीसरा जज कुछ और फैसला। इस पर बहुत क्लियर कट एक कानून की ज़रूरत है।
बिल्कुल, और ऐसे बहुत सारे कानून हैं जिनमें बदलाव की ज़रूरत है और लगातार पीआईएल मैन ऑफ इंडिया जिन्हें कहा जाता है वो लगातार याचिकाएं लगा रहे हैं। और उम्मीद भी है कि जिस कानून को लेकर हम ये कहते हैं कि देखिए हमारे देश में बहुत अच्छा कानून है, जो सुधार करने की ज़रूरत है वो सुधार जल्द किए जाएंगे। तो फिलहाल इस पॉडकास्ट में इतना ही। आ, हमें बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके और बहुत जानकारी, मैं कहना चाहूँगी कि ज्ञान का भंडार आज मैंने <laughs> अश्वनी जी से पाया। तो आप भी इस वीडियो को खूब शेयर कीजिए और जिनको यूसीसी के बारे में नहीं पता है, जो भ्रम लोगों के मन में है, अगर आप इस वीडियो को उन तक पहुंचाएंगे या फिर जिन मुद्दों पर हमने बात की, फ्री की रेवड़ियां हों या फिर जिन जिन मुद्दों पर हमने चर्चा की है इसके बारे में जिनको कम जानकारी है, आप ये वीडियो उनको भेजेंगे तो शायद उनके भी चक्षु खुल जाएंगे।
मैं एक रिक्वेस्ट और करूँगा, आ, मैं पहली बार News Express पे आया हूँ।
हाँ।
आप लोगों को जो भी सवाल आपके मन में हो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा और आप अगले पॉडकास्ट में हम उन सारे सवालों पे बात करेंगे।
बिल्कुल। बिल्कुल, और ये बहुत अच्छा सुझाव दिया है, तो आपके जो भी सवाल हो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। फिलहाल इतना ही, नमस्कार।